ये जो आपका कोर्स है मैंने बिल्कुल बेसिक से शुरू किया था। नाउन क्या होता है, प्रोनाउन क्या होता है, एडजेक्टिव क्या होता है, वहाँ से लेकर इसको बढ़िया लेवल तक लेके जाएंगे। अगर लेकिन कंडीशन मेरी एक ही है, आप अगर इस कोर्स से फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो बिल्कुल पहली क्लास के पहले सेंटेंस से करिएगा। आज इसकी सेवन्थ क्लास है ग्रामर की, ठीक है। बीच में vocab की क्लासेस दूसरे चैनल पे हुई हैं। अगर मैं ग्रामर ग्रामर की बात करूं तो ये सेवन्थ क्लास है इस कोर्स की, ठीक। अगर आप वाकई में ही मतलब सही में यार अगर करना चाह रहे हो ना, देखो मैं इसको जितनी शिद्दत से कर रहा हूँ, अगर आप उसका दस परसेंट भी कर देंगे तो भी मुझे लगता है कि आपका एग्ज़ाम निकल जाएगा, ठीक है। मेरा जितनी शिद्दत से मैं इस कोर्स को डिज़ाइन कर रखा है या मैं इस कोर्स को पढ़ा रहा हूँ, अगर आप उसका दस परसेंट भी कर देंगे तो एग्ज़ाम निकल जाएगा। तो इसको मजाक मत बनाइए, पहली क्लास के पहले सेंटेंस से करिए, ठीक है। ग्रामर के नोट्स आपको खुद ही बनाने, ग्रामर के नोट्स आपको खुद ही बनाने हैं, vocab की आपको पीडीएफ वगैरह मिल जाया करेगी, ठीक है जी। स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए, ग्रामर कैसे पढ़नी है, vocab कैसे पढ़नी है, बुक्स कौन सी लेनी है, सबके लिए एक वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूँ इसी चैनल पे। इस चैनल पे और भी बहुत अच्छी अच्छी वीडियोज़ हैं। अगर आपने देखा हो ट्वेंटी कंफ्यूजिंग कॉन्सेप्ट्स नाम से एक वीडियो है, है ना। ऐसी आपने देखा होगा C G L twenty twenty one all errors in one video, all sentence improvement in one video, one fifty important fix preposition वाली वीडियो, लंबी लंबी वीडियोज़ हैं इस चैनल पे, बाकी भी स्क्रॉल करके देखना, है ना। अगर आपको ये मेहनत पसंद आती है, कंटेंट अच्छा लगता है, तो इस playlist का लिंक जो है अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दिया करो भाई, ठीक। आ जाइए, करते हैं अपनी आज की शुरुआत। हर्ष दोबारा कर ले यार मैसेज, चार दिन हो गए रिप्लाई नहीं आया, मान लो छूट गया होगा, दोबारा कर ले भाई, ठीक है। आ जाओ, रिलेटिव प्रोनाउन। अगर मैं कहूँ कि प्रोनाउन चैप्टर में सबसे ज़्यादा एरर पेपर में कहाँ से आते हैं, प्रोनाउन चैप्टर के एरर सबसे ज़्यादा पेपर में कहाँ से आते हैं, तो रिलेटिव प्रोनाउन से आते हैं। Who, whom, which, that, what, ये सब क्या है, relative pronoun. Who, whom, which, that, what, whose, ये सब क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन है। आज अपन बात करें हु हुम की, आज अपन बात कर रहे हैं हु हुम की। मुझे लगता है इतना सब बच्चों को पता होगा कि हु हुम इंसानों के लिए लगाए जाते हैं। एक बात मैंने आपको देखो शुरुआत से बताई है, सीधा एरर पे आने की बजाय मैं अगर सीधा यहाँ पे ये एरर पढ़ाना शुरू कर दूं कि हु आएगा हुम आएगा, उसका कोई बेनिफिट नहीं है। समझिए, जितने मैंने अभी तक आपको प्रोनाउन कराए कराए, चाहे वो पर्सनल प्रोनाउन कराया, चाहे पॉजेसिव कराया, चाहे आपको रिफ्लेक्सिव कराया, चाहे आपको एम्फेटिक कराया, सबके अंदर मैंने कोशिश ये करी है कि पहले मैं आपको ये बताऊं कि ये प्रोनाउन होता क्या है, क्यों बना है, कहाँ लगाया जाता है, क्यों लगाया जाता है, ताकि आप उस चीज़ को समझ पाएँ, रटे नहीं, उसको हम समझें, ठीक है। तो उसी बेस पे मैं आपको पहले बताना चाह रहा हूँ कि रिलेटिव प्रोनाउन करते क्या है, रिलेटिव प्रोनाउन क्यों लगाए गए, ठीक। इतनी बात तो देखो आपको तय माननी पड़ेगी कि अगर प्रोनाउन है तो ये नाउन की जगह पे आएगा। अगर प्रोनाउन है, कोई सा भी प्रोनाउन हो, कोई सा भी प्रोनाउन हो, फिर भले ही चाहे वो रिफ्लेक्सिव हो, डिस्ट्रीब्यूटिव हो, डेमोन्स्ट्रेटिव हो, कोई भी प्रोनाउन हो, एक बात तय है कि वो आएगा नाउन की जगह पे, हाँ कि ना। लेकिन सब में कुछ ना कुछ अलग बात भी होगी, है ना। इतने सारे बना रखे हैं। पॉजेसिव प्रोनाउन पोजेशन बनाने का काम करता है, रिफ्लेक्सिव इस बात को बताता है कि एक्शन खुद के ऊपर ही हो गया, एम्फेटिक एम्फेसिस डालने का काम करता है, डिस्ट्रीब्यूटिव एक एक करके बात करता है, डेमोन्स्ट्रेटिव दर्शाने का काम करता है, तो ये भी तो कुछ ना कुछ काम करता होगा।
ये भी तो कुछ ना कुछ काम करता होगा, है ना। रिलेटिव प्रोनाउन आप ऐसा समझ सकते हैं, आप ऐसा समझ सकते हैं कि ये रिलेशन एस्टेब्लिश करता है, या तो ऐसे समझ लो इसको भी, कोई बात आपने लिखी नहीं है, कोई बात किसी के बारे में लिखनी है, उसको कनेक्ट करने के लिए इसका यूज लिया जाता है। आपको मान लो किसी नाउन या प्रोनाउन के लिए कोई बात लिखनी है, उसको कनेक्ट करने के लिए इसका यूज लिया जाता है। आप इसको ऐसे समझ सकते हैं। रिलेटिव प्रोनाउन जो होता है इसको प्रो कंज, इसका जब पार्ट्स ऑफ स्पीच dictionary वगैरह में देखते हैं तो कई बार प्रो कंज लिखा हुआ मिलता है, यानी प्रोनाउन प्लस कंजंक्शन। ये एक ही समय पर दो दो काम कर रहा होता है, प्रोनाउन का भी कंजंक्शन का भी। रिलेटिव प्रोनाउन एक ही समय पर दो दो काम कर रहा होता है, प्रोनाउन का भी कंजंक्शन का भी। आइए देखते हैं, समझते हैं कैसे रिलेटिव प्रोनाउन क्या होता है, क्या काम करता है, क्यों लगाया जाता है, सारी चीज़ों को, सारी चीज़ों को डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। ठीक है जी, आ जाइए। देखो, समझने की कोशिश करो पहले तो रिलेटिव प्रोनाउन है क्या। ये हु हुम के एरर पे तो भी आएंगे, हु हुम के एरर तो बिल्कुल टुच्ची सी बात है, हु लगेगा कि हुम लगेगा, ये बिल्कुल टुच्ची सी बात है, इसमें कोई खास बात नहीं है। पहले आप ये समझने की कोशिश करो, पहले आप ये समझने की कोशिश करो कि भाई अपने को, अपने को ये रिलेटिव प्रोनाउन आखिर हम लगाते क्यों, क्यों लगाया जाता है ये। आओ समझो, इधर देखो, अगर मैं इतने पार्ट की बात करूं तो ये we subject हो जाएगा, प्रोनाउन हो गया, स्कोल्डेड वर्ब हो गई, और ये बॉय क्या हो गया, ऑब्जेक्ट हो गया। हमने लड़के को डांटा था, हमने लड़के को डांटा था, ठीक है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट बात खत्म। लेकिन अब मुझे, अब मुझे ये बताना है कौन सा लड़का, हमने लड़के को डांटा था, कौन से लड़के को डांटा था, मैं डिफाइन करना चाहता हूँ, मैं किसी उस नाउन के बारे में कुछ बताना चाहता हूँ। समझ में आ रही है मेरी दिक्कत, क्या कहना चाह रहा हूँ मैं? मैं कहना चाह रहा हूँ कि मुझे इस नाउन के बारे में कुछ बताना है, कौन सा लड़का। हमने लड़के को डांटा था जिसने तुझे मारा था, हमने लड़के को डांटा था जिसने शीशा तोड़ा था, हमने लड़के को डांटा था जिसने तेरा पर्स चुराया था। मैं बताना चाहता हूँ कि लड़का कौन, कौन सा वाला लड़का, किस लड़के को डांटा हमने, मैं इसको डिफाइन करना चाहता हूँ। आज ही मैं आपको एक टॉपिक पढ़ाऊंगा, एडजेक्टिवल क्लॉज, ठीक है। कहने का मतलब अगर आपको याद हो बेसिक, तो क्लॉज क्या होता है जिसमें सब्जेक्ट प्लस वर्ब आए, सब्जेक्ट प्लस वर्ब आए। देखो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये वर्ब है, इसका सब्जेक्ट बन जाएगा यहाँ पे हु, और ये पूरा का पूरा पोर्शन यहां से लेकर यहां तक का ये पूरा का पूरा पोर्शन अगर आप देख रहे हैं तो इस बॉय की विशेषता बताने के लिए आ रहा है, हाँ क्या ना, ये पूरा का पूरा पोर्शन इस बॉय की विशेषता बताने के लिए आ रहा है। तो क्या मैंने बोला, we scolded the boy, हमने लड़के को डांटा था। कौन से लड़के को डांटा था, मैं उसको डिफाइन करना चाहता हूँ कि कौन सा लड़का। हमने लड़के को डांटा था जिसने गुलदस्ता तोड़ा था, हमने लड़के को डांटा था जिसने तुझे मारा था, हमने लड़के को डांटा था जिसने पर्स चुराया था। तो आप इस बॉय नाउन को डिफाइन करना चाहते हो कि कौन सा है ना। आज ही मैं आपको एक टॉपिक पढ़ाऊंगा, एडजेक्टिवल क्लॉज। नाम से डरने की जरूरत नहीं, बिल्कुल टुच्ची सी बात है। इधर देखना जरा, अगर एक पूरा का पूरा क्लॉज, ये पूरा क्लॉज है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट है ना, ये क्लॉज है पूरा, ये पूरा का पूरा क्लॉज आप देखो क्या काम कर रहा है, ये पूरा का पूरा क्लॉज काम, काम क्या कर रहा है, ये पूरा का पूरा क्लॉज इस बॉय नाउन की विशेषता बता रहा है, ये इस बॉय नाउन को डिफाइन कर रहा है कि लड़का कौन सा लड़का, हाँ क्या ना, which boy, कौन सा लड़का जिसने खिड़की तोड़ी थी।
तो मैं ये कह सकता हूँ, मैं ये कह सकता हूँ कि ये पूरा का पूरा, अभी पढ़ाऊंगा भी आगे, टेंशन मत लीजिए, अभी कंफ्यूज मत होइएगा। ये पूरा का पूरा क्लॉज मैं इस बॉय नाउन की विशेषता बताने के लिए लिख रहा हूँ, इस बॉय नाउन को डिफाइन करने के लिए लिख रहा हूँ, इस बॉय नाउन के बारे में जानकारी देने के लिए लिख रहा हूँ। इतनी बात आती है समझ में? और अगर कोई तुमसे पूछे रिलेटिव प्रोनाउन अंग्रेजी में क्या काम आते हैं, तो रिलेटिव प्रोनाउन what को छोड़कर, व्हाट को छोड़कर, इसमें व्हाट थोड़ा अलग होता है, व्हाट को छोड़कर बाकी ये जितने भी ये चारों, ये चारों के चारों क्या काम आते हैं? ये काम आते हैं किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने वाला क्लॉज लिखने के लिए, किसी नाउन या प्रोनाउन को डिफाइन करने वाला क्लॉज लिखने के लिए। समझ में आया? हमने लड़के को डांटा था, हमने लड़के को डांटा था, कौन से लड़के को डांटा था? जिसने खिड़की तोड़ी थी, जिसने खिड़की तोड़ी थी। ये who, whom, which, that, which और दैट कब लगाते हैं, क्यों लगाते हैं, वो भी पढ़ेंगे। आज के लिए सिर्फ हु, हुम पढ़िए, इंसानों के लिए लगाए जाते हैं, ठीक है। हु आएगा कि हुम आएगा वो भी चुटकियों का गेम है, पहले समझो। देखो फिर बता रहा हूँ, मैं पढ़ाना वैसे ही पसंद करता हूँ जैसे मुझे खुद पढ़ना पसंद है। कहने का मतलब ऐसे मैं सीधा रटाना शुरू कर दूँ, अच्छा वर्ब आ रही है, वर्ब को सब्जेक्ट नहीं मिला लो, हु लगा लो, अच्छा इसको सब्जेक्ट मिल गया, ऑब्जेक्ट नहीं मिला लो, ये लगा लो। बच्चे ऐसे ना मुझे पढ़ना पसंद है ना पढ़ाना पसंद है। समझिए थोड़ा रिलेटिव प्रोनाउन है क्या, क्यों लगा रहे हो, क्या काम कर रहा है। जब तक इस बात की जड़ पे नहीं जाओगे, सेंटेंस थोड़ा सा इधर होते ही तुम्हारा पेपर में बड़ा नुकसान हो जाएगा, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट्स पे काम करिए बजाय कि रूल रट्टे के। देखिए फिर से मैंने क्या कहा, अगर कोई आपसे पूछे, अगर कोई आपसे पूछे कि भैया रिलेटिव प्रोनाउन English में क्या काम करता है, तो रिलेटिव प्रोनाउन काम करता है बच्चे एक नाउन या प्रोनाउन को डिफाइन करने वाला क्लॉज कनेक्ट करने के लिए। अगर आपको किसी नाउन या प्रोनाउन को डिफाइन करने के लिए पूरा क्लॉज लिखना है तो उसको उसका कनेक्शन एस्टेब्लिश करना, उसके लिए कंजंक्शन की तरह से काम करने का काम करेगा रिलेटिव प्रोनाउन। यहाँ पे आप हु लगाएंगे चाहे हुम लगाएंगे, वो दो काम करेगा, वो प्रोनाउन का भी काम करेगा और साथ में कंजंक्शन का भी काम करेगा। रिलेटिव प्रोनाउन एक ही समय पर दो काम करते हैं। कंजंक्शन का काम कैसे? क्योंकि दो क्लॉज हैं इनको जोड़ना है, दो क्लॉज हैं इनको जोड़ना है, सब्जेक्ट प्लस वर्ब के दो जोड़े बनेंगे ना, वर्ब आई तो सब्जेक्ट जरूर आएगा, यानी subject verb plus subject plus verb एक ये और एक ये, दो क्लॉज बन गए, तो इसका मतलब कंजंक्शन का काम कर रहा है। प्रोनाउन का काम कैसे? ये जो हु लगाओगे हुम लगाओगे किसके लिए आया है? हमने लड़के को डांटा था जिसने खिड़की तोड़ी थी। ये जिसने, जिसको, जिसने, जिन्होंने, ये जो आप लगा रहे हो ये किसके लिए लगा रहे हो? बॉय के लिए लगा रहे हो। और बॉय क्या है? नाउन है। जो नाउन की जगह पर आए क्या बोलते हैं उसको? प्रोनाउन बोलते हैं। रिलेटिव प्रोनाउन एक ही समय पर दो काम कर रहा होता है, प्रोनाउन बनने का भी काम करता है और कंजंक्शन बनने का भी काम करता है। कंजंक्शन बनने का कैसे? क्योंकि ये दो क्लॉज को ज्वाइन कर रहा है। प्रोनाउन बनने का कैसे? क्योंकि एक नाउन की जगह पे आ रहा है और इस वर्ब का सब्जेक्ट बनेगा ये। हाँ क्या ना? इतनी बात आई समझ में? अगर मैं इस साइड पे जाऊं तो ये क्या बन गया? वर्ब बन गया, विंडो क्या बन गया? ऑब्जेक्ट बन गया। टेंशन मत लीजिए, टेंशन मत लीजिए, जिसको हल्का फुल्का भी डाउट हो रहा है, थोड़ा सा ऐसे पजल सा महसूस हो रहा है, टेंशन मत लो। एक सेंटेंस ये है, फिर एक सेंटेंस ये ही है।
फिर एक सेंटेंस ये है, फिर एक ये सेंटेंस है, सारे के सारे में यही कथा होनी है। और <laughs> मैं खुद ही तीन बार दोबारा बोल दूंगा भाई इसको, तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। सुनिए, मैं खुद ही तीन तीन बार अभी दोबारा बोलूँगा सारा, टेंशन मतलब बस सुनो ध्यान से, ठीक। आइए ज़रा देखो जरा, वी स्कोल्डेड द बॉय, हमने लड़के को डांटा था। वी स्कोल्डेड द बॉय, हमने लड़के को डांटा था। कौन से लड़के को डांटा था? हमने लड़के को डांटा था, कौन से लड़के को डांटा था? हैं, जिसने खिड़की तोड़ी थी। अगर कोई आपसे प्लेन आराम से भाषा में पूछे कि भैया मुझे तो एक लाइन में बता दे कि रिलेटिव प्रोनाउन क्यों लगाते हैं, कहाँ काम आते हैं, तो रिलेटिव प्रोनाउन लगाए जाते हैं किसी नाउन या प्रोनाउन को डिफाइन करने वाला क्लॉज अगर आपको लिखना हो, किसी नाउन या प्रोनाउन के लिए एडजेक्टिव की तरह से काम करने वाला अगर आपको क्लॉज लिखना हो, तो उसको लिखने के लिए रिलेटिव प्रोनाउन का यूज लिया जाता है। हु हुम इंसानों के लिए आते हैं, विच चीज़ों के लिए आता है, एनिमल्स के लिए आता है, दैट कब आता है, कहाँ आता है, वो आगे पढ़ेंगे। अभी आज का अपना टारगेट है हु वर्सेस हुम, कि हु कहाँ लगेगा, हुम कहाँ लगेगा, ठीक है। सीधा एरर हटाने की बात होती तो देखो ये वर्ब है, ऑब्जेक्ट मिल गया, सब्जेक्ट चाहिए, हु सब्जेक्टिव केस होता है, टिक करो आगे बढ़ो, ये तो हुआ एरर हटाना। लेकिन उससे पहले आप थोड़ा समझिए कि रिलेटिव प्रोनाउन क्यों लगता है, कहाँ लगता है। ऐसे अगर पढ़ोगे तो पेपर में मुश्किल से मुश्किल सेंटेंस को भी कर पाओगे। देखिए फिर से मैंने क्या बोला कि रिलेटिव प्रोनाउन जो होते हैं क्या काम करते हैं, किसी नाउन को डिफाइन करने वाला क्लॉज बनाते हैं। रिलेटिव प्रोनाउन एक ही समय पर दो काम करते हैं, प्रोनाउन बनने का भी, कंजंक्शन बनने का भी। रिलेटिव प्रोनाउन एक ही समय पर दो काम करते हैं, प्रोनाउन बनने का और कंजंक्शन बनने का। कंजंक्शन बनने का कैसे, क्योंकि दो क्लॉज है उनको ज्वाइन कर रहा है। प्रोनाउन बनने का कैसे कि ये नाउन के जगह पे आ रहा है। ये बॉय के लिए तो लिखा ही है आपने ये वर्ड, ये जो वर्ड आपने लिखा है ये बॉय के लिए तो लिखा, नाउन की जगह, नाउन की जगह पे आ रहा है। और अगले क्लॉज में, अगले क्लॉज में अगर आप देखेंगे ब्रोक वर्ब का सब्जेक्ट चाहिए क्योंकि ऑब्जेक्ट तो आ चुका है, तो जो नाउन की जगह पर आकर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का काम करे उसको क्या कहते हैं, प्रोनाउन कहते हैं। तो एक ही समय पर ये दो काम करता है, प्रोनाउन बनना और कंजंक्शन बनना। अब अगर बात करें कि हु आएगा कि हुम आएगा, हु आएगा कि हुम आएगा, उसको अगर रटने के तरीके से करना है तो देखो ऐसे करना है। ब्रोक वर्ब है, ऑब्जेक्ट मिल गया, सब्जेक्ट चाहिए, हु लगा दो, क्योंकि हु सब्जेक्टिव केस होता है और हुम ऑब्जेक्टिव केस होता है। जैसे ही होता है ना, जैसे अपना ही है तो ही क्या है, ही सब्जेक्टिव केस है। अगर आपको ऑब्जेक्ट बनाना है तो आपको हिम लिखना पड़ता है, ही सब्जेक्टिव केस होता है और हिम ऑब्जेक्टिव केस होता है, है ना। लेकिन इसको ऐसे मत करो, ठीक है। थोड़ा सा मुश्किल सेंटेंस आएगा तो ये वाला, ये मतलब वर्ब गिनने वाले तरीके की धज्जियाँ उड़ जाएंगी, मेरे तरीके से कर लो इसको। देखो सुनो ध्यान से, कॉन्सेप्चुअल है, कॉन्सेप्चुअल है, मज़ा आएगा। हमने लड़के को डांटा था, हमने लड़के को डांटा था। ये आगे की पूरी कथा किसके लिए लिखी, इस लड़के के लिए लिखी। ये आगे की पूरी कथा किसके लिए लिखी, इस लड़के के लिए लिखी, हाँ क्या ना। अब मुझे बताओ कि ये जो अगले क्लॉज के अंदर ये जो एक्शन हो रहा है ब्रेक तोड़ना, अगले क्लॉज में ये जो एक्शन हो रहा है ब्रेक तोड़ना, उसका इस बॉय से क्या संबंध है? बॉय कुछ तोड़ रहा है कि बॉय को तोड़ा जा रहा है? बॉय डूअर है कि बॉय रिसीवर है? क्योंकि ये सारी की सारी कथा किसके लिए लिखी? क्योंकि ये सारी की सारी कथा जो है वो किसके लिए लिखी है? हाँ जी, तो मैं उंगलियों में जो तुम्हारे कमेंट के कीड़े फिट है नहीं आ पाएंगे मुन्ना, मुझसे क्या तू साक्षात राम जी से पढ़ ले तो भी नहीं आ पाएंगे तेरे। चलो।
We scolded the boy, we scolded the boy, हमने लड़के को डांटा था, हमने लड़के को डांटा था, कौन से लड़के को डांटा था? हमने लड़के को डांटा था, कौन से लड़के को डांटा था बताओ? जिसने खिड़की तोड़ी थी। ये ब्रेक से, ये ब्रेक से इस बॉय का क्या रिलेशन है? इस ब्रेक से बॉय का क्या रिलेशन है? बॉय इसका डूअर है, बॉय तोड़ने का डूअर है, और डूअर कौन होते हैं? सब्जेक्ट होते हैं, हाँ क्या ना? तो यहाँ पे सब्जेक्टिव केस की जरूरत है, यानी हु की जरूरत है। ये हु क्या करेगा यहाँ पे? ये हु क्या करेगा? इस ब्रोक, ब्रोक वर्ब के सब्जेक्ट की तरह से काम करेगा, साथ ही साथ कंजंक्शन की तरह से काम करेगा, दो क्लोज को ज्वाइन करने वाला है। अब यहाँ पे एक डाउट आएगा आपका, सर ये नाउन प्रोनाउन साथ में कैसे आ रहे हैं? सर नाउन प्रोनाउन साथ में कैसे आ रहे हैं? बच्चे नॉर्मल प्रोनाउन नहीं है ना यार, ये कोई नॉर्मल प्रोनाउन थोड़ी है, इसको कंजंक्शन का भी तो काम करना है। और दूसरी बात, दो नाउन साथ में आने में दिक्कत क्या होती थी कि दोनों एक ही वर्ब के सब्जेक्ट कैसे बन पाएंगे? इस वर्ब का सब्जेक्ट बन रहा है ये, तो उस वर्ब से, उस वाली वर्ब से इसका कोई रिलेशन है इस हु का? स्कोल्ड वर्ब से ना ये डूअर बन रहा है ना ये रिसीवर बन रहा है, स्कोल्ड वर्ब से इसका कोई रिलेशन है नहीं। तो बच्चे इसको साथ में देख के कंफ्यूज मत हो। पहली बात तो इसको कंजंक्शन का काम करना है, ये नॉर्मल वाला प्रोनाउन नहीं है, रिलेटिव प्रोनाउन है जिसको कंजंक्शन का भी काम करना होता है, इसलिए इसको बीच में लगा सकते हैं। दूसरी बात, दिक्कत तो तब होती है ना बच्चे, मान लो ये स्कोल्ड वर्ब का कोई सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनना चाह रहा होता, कंफ्यूजन हो रही होती कि ऑब्जेक्ट इसको बनाऊं कि इसको बनाऊं, सब्जेक्ट इसको बनाऊं कि इसको बनाऊं, हाँ क्या ना, दिक्कत तो तब होती। अब इसका हु का तो उस वर्ब से तो कोई लेना देना नहीं है, इसका इस वर्ब से लेना देना है। समझ में आई मेरी बात? डाउट क्लियर हो गया कि यहाँ पे नाउन के साथ ही दूसरा प्रोनाउन क्यों लिख पा रहे हो, क्योंकि पहली बात तो इसको कंजंक्शन का काम करना है, ये कोई नॉर्मल प्रोनाउन नहीं है, ये प्रोनाउन प्लस कंजंक्शन वाला प्रोनाउन है, इसलिए यहाँ पे लिखा जा सकता है। दूसरी बात बच्चे, दिक्कत तब होती जब इसका स्कोल्ड वर्ब से कोई लेना देना होता है ना, इसका स्कोल्ड वर्ब से कोई लेना देना होता है, इसका स्कोल्ड वर्ब से कोई लेना देना ही नहीं है, उसका सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट अलग है, कि ये हु इसका रिलेशन ब्रोक से। क्लियर हो गई इतनी बात? हाँ जी, फिर से एक बार सारा दोबारा रिवाइज करा रहा हूँ, ध्यान से सुनिए, हु हुम का एरर कैसे करेंगे। फिर से देखिए, सबसे पहली बात, हु हुम लगाते ही क्यों है, क्यों लगाते हैं कोई रिलेटिव प्रोनाउन? ये इसलिए लगाते हैं, मान लो बच्चे आपने कोई सेंटेंस में कोई नाउन लिख दिया, ठीक है, हमने लड़के को डांटा था, हमने लड़के को डांटा था, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, मुझे क्या करना है, हमने लड़के को डांटा था, हमने लड़के को डांटा था। अब मुझे क्या करना है, इस लड़के को डिफाइन करना है, इस लड़के के बारे में कुछ बताना है। जब भी एक नाउन को डिफाइन करने वाला क्लॉज लिखना है, यानी एडजेक्टिवल क्लॉज लिखना है, तो उसमें आपको रिलेटिव प्रोनाउन की जरूरत पड़ेगी। अगर कोई एक लाइन में पूछे रिलेटिव प्रोनाउन क्या काम आते हैं, तो भैया नाउन को डिफाइन करने वाला एडजेक्टिवल क्लॉज, नाउन को डिफाइन करने वाला क्लॉज लिखने के काम आते हैं। ये एडजेक्टिवल क्लॉज से डरिए मत, ये शब्द की अभी धज्जियां उड़ाऊंगा मैं अगले दस मिनट में, टेंशन मत लेना।
तो अगर कोई पूछे रिलेटिव प्रोनाउन क्या काम आते हैं, ये एक नाउन या प्रोनाउन को डिफाइन करने वाला क्लॉज लिखने का काम करते हैं। ठीक है जी, अगली बात, relative pronoun pronoun plus conjunction होते हैं। कैसे? देखिए मैंने क्या लिखा, we scolded the boy, we scolded the boy, हमने लड़के को डांटा था। We scolded the boy, हमने लड़के को डांटा था। कौन से लड़के को डांटा था? हमने लड़के को डांटा था। कौन से लड़के को डांटा था? जिसने खिड़की तोड़ी थी, जिसने खिड़की तोड़ी थी, हाँ क्या ना। तो ये पूरा का पूरा क्या है, ये इस बॉय नाउन को डिफाइन करने वाली बात है। ठीक है जी, इसके लिए अपने को रिलेटिव प्रोनाउन लगाने पड़ेंगे। बॉय इंसान है, इंसानों के लिए हु हुम का यूज़ किया जाता है। अब बात रही कि हु लगेगा कि हुम लगेगा, बिल्कुल आसान। अगर थोड़ा ध्यान से देखो तो ये वाला जो बॉय है ये इसके लिए लिखा गया है, ये पूरी बात रटने वाले तरीके से तो देखो ब्रोक वर्ब का ऑब्जेक्ट आ गया, सब्जेक्ट चाहिए, लो जी हु आ जाएगा, है ना। ये तो क्या हो गया, मतलब ब्रोक वर्ब का ऑब्जेक्ट आ गया, सब्जेक्ट चाहिए तो हु आ गया, ये तो हुई रटने वाली बात। लेकिन अगर इसको कॉन्सेप्चुअल वे से समझना है, थोड़ा समझने के लिए समझना है, तो देखो ये पूरी कथा आपने किसके लिए लिखी है, इस लड़के को डिफाइन करने के लिए लिखी है। हमने लड़ हमने डांटा था लड़के, कौन से लड़के को, जिसने खिड़की तोड़ी थी। तो ये तोड़ने का, तोड़ने का ये बॉय क्या है, क्योंकि ये हु लगाओगे चाहे हुम लगाओगे, बॉय के लिए तो लगाओगे, ये हु लगाओ चाहे हुम लगाओ, ये बॉय के लिए तो लगाओगे। तो अब इस यहाँ पे समझो कि ये बॉय लिखा हुआ है, इस बॉय का ब्रोक से क्या रिलेशन है, डूअर वाला, डूअर वाला तो यानी सब्जेक्ट वाला, यानी सब्जेक्टिव केस आएगा, हु आएगा। अब ध्यान से देखिए ये एक ही समय पर दो काम कर रहा है, प्रोनाउन भी बन रहा है, कंजंक्शन भी बन रहा है। कैसे? दो क्लॉज को ज्वाइन कर रहा है इसलिए कंजंक्शन है, और इस वर्ब का सब्जेक्ट बन रहा है और बॉय की जगह पे आ रहा है इसलिए क्या है, प्रोनाउन है। बोलिए क्लियर होगी इतनी बात? अब एक काम करो, नीचे वाला जो सेंटेंस है अपने आप से सोचिए, फिर मैं करता हूँ। तीस सेकंड में आपको दे रहा हूँ, अपने आप से सोचिए फिर मैं करता हूँ।
चलो जी आ जाइए। The senior officer release the thief who slash whom you had arrested. Senior officer ने छोड़ दिया उस चोर को जिसे तुमने पकड़ा था। ये सेंटेंस का मतलब है सीनियर ऑफिसर ने छोड़ दिया थीफ को, सीनियर ऑफिस ने, सीनियर ऑफिसर ने छोड़ दिया थीफ को। कौन से थीफ को, कौन से थीफ को? रिलीज, रिलीज्ड, रिलीज्ड, क्या हो गया? वर्ब हो गया, ठीक है। अच्छा, सीनियर ऑफिसर, ऑफिसर क्या है? सब्जेक्ट है। सीनियर इसको क्वालिफाई करने वाला एडजेक्टिव है। कौन सा officer? Senior officer. A an the article होते हैं आपको पता ही है, ए एन द आर्टिकल होते हैं आपको पता ही है। Officer released the thief, senior officer ने रिलीज कर दिया उस थीफ को, सीनियर ऑफिसर ने रिलीज्ड कर दिया, रिलीज कर दिया उस थीफ को। अब मुझे क्या करना है, इस थीफ के बारे में बताना है, कौन सा थीफ? सीनियर ऑफिसर ने रिलीज कर दिया चोर को, कौन से चोर को? जिसे तूने पकड़ा था, जो, जैसा, जिसने, जिनको, जिन्होंने। ये वर्ड हिंदी होते हैं, मतलब ऐसी हिंदी होती है इनकी हु हुम वगैरह की। क्यों लगाए गए हैं, क्यों लिखी क्यों रहे हो हु हुम, समझ में आ रहा है ना? रट तो नहीं रहे बताओ। अगर रटना है तो देखो बिल्कुल सिंपल सी बात है, ये अरेस्टेड वर्ब है, you subject है, ऑब्जेक्ट चाहिए, हुम लगा लो, बात खत्म। लेकिन ये रट्टा ऐसे टुच्चे सेंटेंस में ही काम करेगा, थोड़ा ढंग का सेंटेंस आते ही तुम्हारे रट्टे फ्लॉप हो जाएंगे, ध्यान रखना। अगर आपको चीज़ों को कॉन्सेप्चुअल मैनर में पढ़ना है तो उसकी डेप्थ में जाके पढ़ना पड़ेगा। और मैं कोई रॉकेट साइंस तो पढ़ा नहीं रहा आपको, मैं कौन सा डिफरेंशिएशन और इंटीग्रेशन पढ़ाने लग रहा हूँ, बिल्कुल एक कॉमन सेंस की बात कर रहा हूँ कि आखिर इसको लिखते क्यों है। इसको इसलिए लिख रहे हैं बच्चे, सीनियर ऑफिसर ने रिलीज कर दिया चोर को, मैं इस चोर के बारे में बताना चाहता हूँ। कौन सा चोर भैया? चोर जिसने ये चीज़ चुराई थी, वो चोर जिसने तुझे ये मतलब जिसने तुझे थप्पड़ मारा था, वो चोर जिसको तू पकड़ के लाया था, वो चोर जिसने तेरी बीवी की इयरिंग्स चुराए थे। हाँ क्या ना? कहने का मतलब इस चोर को डिफाइन करने वाली मुझे कोई बात लिखनी है, इस चोर को डिफाइन करने वाली मुझे कोई बात लिखनी है, हाँ क्या ना? अच्छा, अब यहाँ पे जो आगे बात लिखी है आपने ये वाली, ये पूरी की पूरी क्या है? इस चोर को डिफाइन करने के लिए। तो अगर कोई पूछे रिलेटिव प्रोनाउन क्या काम आते हैं, तो भैया एक नाउन या प्रोनाउन को डिफाइन करने वाली बात जो लिखते हो उसके लिए इनको लगाया जाता है। अब बात करें हु आएगा कि हुम आएगा, बिल्कुल आसान। अब ये पूरी अगली कथा आपने किसके लिए लिखी? थीफ के लिए लिखी। हु लगाओ चाहे हुम लगाओ, थीफ के लिए लगा रहे हो ना वो। अब मुझे बताओ जो अगले क्लॉज में वर्ब आ रही है अरेस्ट, अरेस्ट का थीफ से क्या लेना देना है? थीफ किसी को अरेस्ट कर रहा है कि थीफ को अरेस्ट किया जा रहा है? और एक छोटी सी बात यार इससे याद आई, प्रोनाउन चैप्टर की पहली क्लास में ना वो एलिफेंट वाला सेंटेंस था, उसमें मैंने बाय चांस किसी बच्चे ने स्क्रीनशॉट खींच के भेजा, वो एन एलिफेंट आना था यार, वो टाइपिंग एरर था भैया। इतनी इंग्लिश मुझे आती है कि एलिफेंट के साथ एन, मैं बोल उस वीडियो में एन एलिफेंट ही रहा हूँ, बस वो लिखा हुआ ए है उस पर ध्यान ही नहीं दे रहा, तो एन एलिफेंट आएगा बच्चे, वो देख लेना, ठीक। चलो।
सीनियर ऑफिसर ने, सीनियर ऑफिसर ने छोड़ दिया उस चोर को जिसे, जिसे तुमने अरेस्ट किया था। अरेस्ट करने का थीफ डूअर है कि थीफ रिसीवर है? थीफ किसी को अरेस्ट कर रहा है कि थीफ को अरेस्ट किया जा रहा है? थीफ किसी को अरेस्ट कर रहा है कि थीफ को अरेस्ट किया जा रहा है? हाँ जी बोलिए। थीफ रिसीवर है, थीफ थोड़ी किसी को अरेस्ट करेगा, थीफ को अरेस्ट किया जाएगा, यानी यहाँ पर रिसीवर की जरूरत है, रिसीवर यानी ऑब्जेक्टिव केस, यहाँ पे हुम आएगा। रटो मत, चीजों को कॉन्सेप्चुअली समझो कि हु हुम पहली बात तो लगाई क्यों रहे हैं, फिर अगर लगा रहे हैं तो हु क्यों लगा रहे हैं, हुम क्यों लगा रहे हैं, चीज़ों को कॉन्सेप्चुअली समझने की कोशिश करो, कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बिल्कुल ईजी बातें हैं, रट्टे से मत करो। अब ये हुम क्या कर रहा है, ये दोनों काम कर रहा है, देखो प्रोनाउन भी बन रहा है और कंजंक्शन भी बन रहा है। कैसे? क्योंकि दो क्लॉज बन गए, दो क्लॉज बन गए तो उनको जोड़ने के लिए कंजंक्शन चाहिए, तो कंजंक्शन का काम भी ये करता है। प्रोनाउन कैसे, थीफ की जगह पर आया, थीफ के लिए लिखा गया ना, एक नाउन की जगह पर आए और सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट का काम करे, अरेस्ट वर्ब का ऑब्जेक्ट माना जाएगा इसको, अरेस्ट वर्ब का ऑब्जेक्ट माना जाएगा इसको, हाँ क्या ना, क्योंकि ये यू क्या है, यू अगले क्लॉज में सब्जेक्ट है, हैड क्या है, हेल्पिंग वर्ब है, अरेस्ट क्या है, मेन वर्ब है, और अरेस्ट वर्ब का ऑब्जेक्ट कौन बनेगा, ये हुम बनेगा। समझ में आया? हाँ जी, क्लैरिटी हो गई हु हुम के ऊपर। चलिए नेक्स्ट सेंटेंसेस को देखिए, इनको थोड़ा देखने समझने की कोशिश करिए, अपने आप से एक बार थोड़ा आप समझने की कोशिश करिए, फिर मैं समझाता हूँ। एक ट्राई आप करो फिर मैं बताता हूँ, ठीक है? करो ट्राई, तीस सेकंड है आपके पास। हाँ जी आइए ज़रा। We have arrested the boy who slash whom you said had stolen your wallet. इसको ध्यान से देखना, ठीक है। इस सेंटेंस का मीनिंग क्या है? हमने उस लड़के को अरेस्ट कर लिया है, हमने उस लड़के को अरेस्ट कर लिया है जिसने, जिसने तूने कहा था वॉलेट चुराया है। हमने उस लड़के को अरेस्ट कर लिया है जिसने तूने कहा था कि तेरा वॉलेट चुराया है।
कुछ मेरी बात आ रही समझ? इधर देखो आप जरा, वी क्या है? सब्जेक्ट है। हैव क्या है? हेल्पिंग वर्ब है। अरेस्ट क्या है? मेन वर्ब है। बॉय क्या है? ऑब्जेक्ट है। हमने या हम उस लड़के को अरेस्ट कर चुके हैं, हम उस लड़के को अरेस्ट कर चुके हैं जिसने तूने कहा था कि तेरा वॉलेट चुराया है। ये बात है ऐसी। अब यहाँ पे जरा समझने की कोशिश करिए, ये जो ये तूने कहा था ना, ये खाली आपका दिमाग खराब करने के लिए लिखा गया, क्योंकि तूने कहा था का इस लड़के से कोई रिलेशन नहीं है। कहने वाले कौन? तुम। और कहा क्या तुमने? ये बात कही कि उसने मेरा वॉलेट चुराया। इस बॉय का, ये जो बॉय है, इसका सैड वर्ब से कोई रिलेशन नहीं है। ना तो ये सैड वर्ब का डूअर है, ना ये सैड वर्ब का रिसीवर है। ये लड़का जो है, इसका सैड वर्ब से कोई रिलेशन नहीं है। ये खाली आपको परेशान करने के लिए लिखा हुआ है और कुछ नहीं। इस बॉय का लेना देना है इस वाली बात से। कुछ आ रही है बात समझ में? हम उस लड़के को अरेस्ट कर चुके हैं जिसने तूने कहा था कि तेरा वॉलेट चुराया है। ये सेंटेंस है, है ना? जिसने तूने कहा था, ये जिसने जो जैसा जिसने, ये जो हु हुम है, इसका लेना देना किससे है? सैड वर्ब से कि चोरी करने वाली वर्ब से? कुछ मेरी बात आ रही है समझ में? सेंटेंस लंबा देख के घबराइए मत, परेशान मत होइए, थोड़ा इसको लॉजिकली सोचने समझने की कोशिश करिए। सैड वर्ब से, ये जो वर्ब है सैड, मैंने क्या कहा कि हु हुम अगर आपको चेक करना है तो आप ऐसे चेक कर लिया करो कि भैया अगले क्लॉज में उसका क्या रिलेशन है, डूअर वाला कि रिसीवर वाला। अब कौन सी वर्ब का, अगले बार अगले पार्ट में तो दो वर्ब आ रही हैं, सैड भी आ रही है, स्टोल भी आ रही है, कौन सी को चेक करूंगा? क्या सैड वर्ब से बॉय का कोई रिलेशन है? क्या सैड वर्ब का डूअर है बॉय? क्या सैड वर्ब का रिसीवर है बॉय? सैड वर्ब से क्या बॉय का कोई रिलेशन है क्या? हाँ जी, कोई रिलेशन नहीं है। इस बॉय का रिलेशन है ये चोरी करने से। हम उस लड़के को अरेस्ट कर चुके हैं जिसने तूने कहा था कि तेरा वॉलेट चुराया है, हाँ क्या ना? अब यहां पे जरा समझने की कोशिश करिएगा कि you said had stolen your wallet, हम उस लड़के को अरेस्ट कर चुके जिसने तूने कहा था तेरा वॉलेट चुराया है। इस बॉय का रिलेशन है ये वॉलेट चुराने वाली बात से। तो यहाँ पे, यहाँ पे जो हु हुम आप लगाओगे, ये जो हु हुम आप लगाओगे, ये स्टोल वर्ब के अकॉर्डिंग लगाओगे। मेरी बात आ रही है समझ में? ये जो सब्जेक्ट प्लस वर्ब बीच में दी, दिया है जबरदस्ती का, तूने कहा था, ये खाली आपको कंफ्यूज करने के लिए दिया है, इस पर ध्यान देने की जरूरत नहीं है। इस बॉय का लेना देना अगर स्टील वर्ब से है, चोरी करने वाली वर्ब से है, तो इसके अकॉर्डिंग लगाओगे। अब मुझे बताओ कि चोरी करने का ये डूअर है कि यहाँ पे बच्चे ये जो सेड है ना, इसके बाद जनरली कॉमा आता है, वरना यहाँ पे ना that understood हो जाता है। वो आगे चल के कभी कॉन्सेप्ट पढ़ाऊंगा, ऐसे मत सोचिएगा दो वर्ब एक साथ कैसे लिख दी। यहाँ पे that understood होता है, वो कभी आगे चल के पढ़ेंगे अपन, ठीक है। यहाँ पे that understood होता है, अभी के लिए आप कॉमा वॉमा लगा के समझ लो।
ठीक, अब मुझे बताओ कि ये जो स्टील वर्ब है, ये जो स्टोलन, हैड स्टोलन है, ये जो हैड स्टोलन वर्ब है, मुझे बताइए ज़रा इसका इस बॉय से क्या रिलेशन है? क्योंकि हु हुम जो भी आप लगाओगे बॉय के लिए तो लगा रहे हो, हु हुम का मतलब बॉय तो है। तो जब मेरे पास ये ऑब्जेक्ट आ गया, चोरी क्या किया गया, वॉलेट चोरी किया गया, तो इसका डूअर वाला रिलेशन होगा, है ना, इसका डूअर वाला रिलेशन होगा, डूअर वाला रिलेशन होगा, तो यहाँ पे हु आएगा। कुछ आ रही बात समझ में? ऐसी अब ये क्लॉज को कनेक्ट करने वाले कंजंक्शन की तरह से काम करेगा, प्रोनाउन की तरह से काम करेगा, ये प्रोनाउन प्लस कंजंक्शन होता है, ये बातें वो आप जान गए। ठीक है, सेम बात यहाँ पे, बिल्कुल डिट्टो सेम बात यहाँ पे करिए कोशिश, बिल्कुल डिट्टो सेम बात यहाँ पे करिए ज़रा कोशिश। डूअर रिसीवर अच्छे से समझ में नहीं आ रहा, जो काम को करता है वो डूअर होता है, जिस पर काम किया जाता है वो रिसीवर होता है। है भाई? अब मैं लिखूं, अगर मैं लिखूं she slapped मी, तो she doer है, सब्जेक्ट है, मी रिसीवर है, ऑब्जेक्ट है। उसने मुझे थप्पड़ मारा, थप्पड़ मारने वाला डूअर, थप्पड़ खाने वाला रिसीवर। बेसिक की क्लास नहीं लगाई भाई, इसका मतलब तने। Monu help the man who slash whom thought was poor, he thought was poor. हाँ जी, Monu help the woman who slash whom he thought was poor. Harsh Khandelwal बच्चे, जितनी क्लास में फ्री ले पा रहा हूँ उतनी मैं ले रहा हूँ, इससे ज़्यादा मेरे लिए पॉसिबल नहीं है। आपको अच्छी लगे तो देख लें, नहीं तो I am really sorry. जितनी मैं ले पा रहा हूँ उतनी मैं ले रहा हूँ, माफ़ कीजिएगा, इससे ज़्यादा मेरे लिए संभव नहीं है। रोज़ छः घंटे वहाँ पे अनअकैडमी में पढ़ाना होता है, डेढ़ घंटे ही हो जाते हैं, साढ़े सात घंटे, तीन घंटे स्लाइड बनाने के, तीन घंटे बच्चों को डाउट बताने के, ज़िंदगी में इससे ज़्यादा काम मैं कर नहीं सकता, माफ़ कीजिएगा। चलिए, हेल्प हेल्प्ड हेल्प्ड क्या बन गया? वर्ब बन गया। मोनू क्या बन गया? सब्जेक्ट बन गया। मैन क्या बन गया? ऑब्जेक्ट बन गया। Monu help the man, Monu help the man, Monu ने मदद करी उस आदमी की, मोनू ने मदद करी उस आदमी की जो जो उसने सोचा था गरीब है। मोनू ने मदद करी एक आदमी की, मोनू ने मदद करी उस आदमी की, कौन से आदमी की? जो उसने सोचा था कि गरीब है। मोनू ने मदद करी आदमी की जो उसने सोचा था कि गरीब है। अब मुझे एक बात बताओ जरा, उसने सोचा था, ये वाली बात अब आपको समझ में आ रहा है कि ज़बरदस्ती दे रखी है तुम्हारे को कंफ्यूज करने के लिए, क्योंकि उसने सोचा था का कोई लेना देना है इस आदमी से। क्या सोचने का ये आदमी डूअर हो ये वाला जिसके लिए आपने कथा लिखनी है? सोचिए तो कोई बात जाएगी, तो ना ये सोचे जाने का कोई रिसीवर हो सकता है। तो ही थॉट से कोई रिलेशन नहीं है। ये जो ही थॉट ये वाली जो बात है, इससे इस मैन का कोई रिलेशन नहीं है।
समझ में आया? इससे रिलेशन है किस बात का? इस मैन का रिलेशन है गरीब होने से। मोनू ने मदद करी आदमी की, कौन से आदमी की? जो गरीब था। बात तो कुल मिला के ही है ना, ये ज़बरदस्ती उसने सोचा था कि वो गरीब है, हाँ कि ना? ये ज़बरदस्ती आपको खाली कंफ्यूज करने के लिए दिया हुआ है। तो इसका मतलब, इसका मतलब इस वॉज पुअर वाली लाइन से रिलेशन है। अब ये वॉज अकेली आती है तो आपको पता है कि लिंकिंग वर्ब होती है, पुअर एडजेक्टिव है जो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट की तरह से काम कर रहा है। अब मुझे बताइए लिंकिंग वर्ब में ऑब्जेक्ट तो कभी आते नहीं, ऑब्वियस बात है, इस वर्ब को सब्जेक्ट चाहिए होगा। लिंकिंग वर्ब के बाद ऑब्जेक्टिव केस तो कभी आते नहीं, तो इसका मतलब यहाँ पे क्या आएगा? वो आ जाएगा। हाँ जी, बात आई समझ में। ये था इसका लेवल वन, जिसमें क्या है, सीधा सीधा दे रखा है कि हु हुम दे रखा होगा, आगे सीधी वर्ब दे रखी होगी, आप चेक कर लेना कि उस वर्ब का ये डूअर है कि रिसीवर, उस अकॉर्डिंग हु हुम पुट कर देना। इसमें क्या करता है, आगे दो वर्ब दे देता है, आगे दो वर्ब दे देता है। अगर थोड़ा सा भी रत्ती भर भी आप ब्रेन यूज कर लोगे, थोड़ा सा मीनिंग निकाल लोगे, तो आप अपने आप ही समझ जाओगे कि थॉट का इस मैन से कोई रिलेशन नहीं है या इस सैड का बॉय से कोई रिलेशन नहीं है। हम उस लड़के को अरेस्ट कर चुके हैं जिसने तूने कहा था कि तेरा बटुआ चुराया है, बटुआ चुराने से रिलेशन है। स्टोल वर्ब से चेक करोगे, स्टोल वर्ब का ये डूअर है, हु आएगा। मोनू ने हेल्प करी उस आदमी की, मोनू ने हेल्प करी आदमी की जो, जो उसने सोचा था गरीब है। मोनू ने हेल्प करी उस आदमी की जिसे उसने सोचा था कि वो गरीब है। अब ये गरीब होने वाली बात से रिलेशन है, इस मैन का ये सोचा था से रिलेशन नहीं है, तो उसके अकॉर्डिंग आप चेक करोगे और यहाँ पे वो आ जाएगा। बोलिए, आई कुछ क्लैरिटी? इसलिए बच्चे मैं रोल रट्टे से नहीं पढ़ाता। इधर देखो, जो वो रटने वाले नहीं, इधर देखो, इधर देखो। ब्रोक वर्ब है, ऑब्जेक्ट आ चुका है, सब्जेक्ट की आवश्यकता है, हु का प्रयोग करें, है ना। अच्छा, यहाँ पे सब्जेक्ट आ गया, ऑब्जेक्ट की आवश्यकता है, हुम का प्रयोग करें। अब करना वो है, अब करना वो, उसको पता ही नहीं है कौन सी चीज़ किसके लिए लगाई जा रही है, वो तो रट्टे से चल रहा है। वो देखेगा सैड वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं मिल रहा, हुम टाप देगा यहाँ पे। वो देखेगा थॉट वर्ब का ऑब्जेक्ट नहीं मिल रहा, हुम टाप देगा यहाँ पे। जिसको पता ही नहीं है सेंटेंस का सिर पैर के रिलेटिव प्रोनाउन क्यों लगाते हैं, कहाँ लगाते हैं, किसके लिए लगाते हैं, वो तो बावला हो जाएगा। अब उसको समझ में नहीं आएगा कि कौन सी वर्ब के हिसाब से क्या देखूं। इसलिए बच्चे इतनी कोई रॉकेट साइंस नहीं थी। अगर इसको मीनिंग से समझ लोगे, अगर इसको कॉन्सेप्चुअल तरीके से समझ लोगे, तो आप पेपर में कितना भी मुश्किल सेंटेंस आ जाएगा, आपको दिक्कत नहीं आएगी। क्लियर हुआ? चलिए अब आपका एक हवा और ख़त्म कर देते हैं आज, ठीक है। एक आपका हवा जो है वो और ख़त्म कर देते हैं। Adjective, adjectival phrase, adjectival clause, adjective, adjectival phrase, adjectival clause. अगर इनसे डरना है वो वाले बच्चे हो, नहीं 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 मैं तो हिंदी मीडियम का हूँ, मुझे थोड़ी समझ में आएगा, नहीं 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 भैया ने कहा था तीन साल कोचिंग लेनी पड़ेगी, वो वाले हो तो देखो तुम्हारा भगवान भी कुछ नहीं कर सकता। और अगर थोड़े से भी मेहनती हो और मेरे पे थोड़ा भरोसा है, मेरी पाँच सात क्लास लगा चुके हो तो भरोसा अब तक हो गया होगा, मुझे खाली सात से आठ मिनट दो, इनकी धज्जियाँ उड़ा देंगे अपन। ध्यान से सुनो एक लाइन।
अगर सिंगल एक वर्ड, सिंगल एक वर्ड एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो उसको एडजेक्टिव कहते हैं। मान लीजिए शब्दों का समूह, एक वर्ड नहीं, तीन चार पांच वर्ड मिलकर, अगर मिलकर दो तीन चार पांच कितने भी हो सकते हैं, अगर कुछ शब्द मिलकर एडजेक्टिव की तरह से काम करने लग जाएं, यानी किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने लग जाएं, तो उसको एडजेक्टिवल फ्रेज कहते हैं, एडजेक्टिवल क्लॉज कहते हैं। फ्रेज कब कहेंगे, क्लॉज कब कहेंगे? अगर उन सारे शब्दों में सब्जेक्ट प्लस वर्ब का जोड़ा बन गया तो क्लॉज कहेंगे, वरना फ्रेज करेंगे। सेंटेंस से अभी और अच्छा समझ में आएगा, एक बार दोबारा सुनो क्या बोला मैंने। अगर एक सिंगल वर्ड है, red car, blue car, big car, small car, ये एडजेक्टिव है, ये एडजेक्टिव है, ठीक है। अगर मान लो एक सिंगल वर्ड ना आके काफ़ी सारे शब्द हैं, काफ़ी सारे शब्द हैं जो कि किसी नाउन की विशेषता बताने लग रहे, तो उसे कहेंगे एडजेक्टिवल फ्रेज या एडजेक्टिवल क्लॉज। कब फ्रेज कहेंगे, कब क्लॉज कहेंगे? बिल्कुल आसान, बिल्कुल आसान। अगर अगर उसके अंदर सब्जेक्ट प्लस वर्ब का जोड़ा बन गया तो उसे क्लॉज कहेंगे, वरना उसे फ्रेज कहेंगे, ठीक है। आओ जरा समझने की कोशिश करते हैं। ये तीन सेंटेंसेस हैं, एक बार इनको तोड़ो, ठीक है, एक बार इनको खिंडा दो। बेसिक से अगर आ रहे हो पहली क्लास के पहले, देखो फिर बोल रहा हूँ भाई, अगर कोई भाई आज ही आया है, आज ही उसकी पहली क्लास है, कुछ नहीं समझ में आएगा आपको। ये कंप्लीट बैच है, मैंने फिर पहले भी बोला, अगर जितनी शिद्दत से मैं पढ़ा रहा हूँ उसका दस परसेंट भी अगर आप शिद्दत से इसको पहली क्लास के पहले सेंटेंस से देख लोगे तो कोई दिक्कत नहीं बचेगी आपकी। लेकिन कंडीशन यही है, पहली क्लास के पहले सेंटेंस से देखिए, प्लीज़ टाइम पास मत करिए। मैं टाइम पास नहीं कर रहा हूँ, आप टाइम पास मत करिए, ठीक है। बहाने बहुत मार लिए, Paid course बहुत महंगे हैं, ये है वो है, हमारे पास कोई संसाधन नहीं है, बहुत नौटंकी कर ली, अब पढ़ लो, ठीक है। इनको ब्रेक करो तीनों को, इनको ब्रेक करो जरा तीनों को। हाँ क्रेजी भाई, वो एडजेक्टिव होता है, एडजेक्टिव, ठीक है, एडजेक्टिव होता है वो, मुझे भी पता है, लेकिन बोलूँगा एडजेक्टिव ही। तू एडजेक्टिव एडजेक्टिव कर लेना भाई, मैं तो एडजेक्टिव ही बोल रहा हूँ। खाली मत बैठो, तीस सेकंड तुम्हारे ब्रेक करने के लिए दिए हैं, टाइम पास मत करो, रगड़ो इनको। ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब है, ये ऑब्जेक्ट है, ये फलाना है, ये धिगड़ा है, करो इसको।
चलो जी आ जाइए। सिलेक्ट सिलेक्टेड सिलेक्टेड क्या हो गया? वर्ब हो गया। शी क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया, ठीक है। अब एक भाई ये प्रैक्टिस कर रहा है, प्रैक्टिस प्रैक्टिस बच्चे जब चैप्टर खत्म हो जाएगा मैं अपने आप बता दूंगा कि चैप्टर खत्म हो गया, अब इसकी प्रैक्टिस कर लो, ठीक है। चैप्टर तो खत्म हो जाने दे एक, जिस दिन प्रोनाउन चैप्टर खत्म होगा मैं खुद ही बता दूंगा कि चैप्टर खत्म हो गया, प्रैक्टिस कर ले। मैन क्या बन गया? ऑब्जेक्ट बन गया। मान लो कोई लड़की का स्वयंवर है, मान लो, मान लो कोई लड़की का स्वयंवर है, स्वयंवर नहीं तो मान लो अगर बहुत सारे लड़के उससे शादी करना चाहते हैं, बहुत सारे लड़के उससे शादी करना चाहते हैं, तो मैं क्या कर रहा हूँ, कौन से लड़के को चुना उसने, कौन से लड़के को चुना उसने, उसने एक अमीर आदमी को चुना, उसने एक अमीर आदमी को चुना। तो ये रिच क्या हो गया आपका? क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो गया, है ना। रिच क्या हो गया आपका? क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो गया। अगर एक सिंगल वर्ड एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो एडजेक्टिव, बात खत्म। अब सेम सेंटेंस मैंने आगे लिखा, देखो she selected, she subject हो गया, सिलेक्टेड वर्ब हो गया, मैन ऑब्जेक्ट हो गया, ए एन द आर्टिकल होते हैं, आपको पता ही है, ठीक है। She selected, मान लो बहुत सारे लड़के हैं या बहुत सारे आदमी आए हुए हैं, कोई पूछ रहा है अरे कौन सा वाला चुना उसने, अरे कौन सा वाला आदमी चुना उसने, अरे वो जो नीली आंखों वाला था ना, वो जो नीली आंखों वाला था उसको सिलेक्ट किया उसने, वो जो नीली आंखों वाला था उसको सिलेक्ट किया उसने। She selected the man with blue eyes, जिसकी नीली आंखें थी। She selected the man, she selected the man with blue eyes का मतलब है जिसकी नीली आंखें थी। अब यहाँ पे, यहाँ पे क्या है, आईज प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ब्लू कलर बता रहा है, तो ये भी क्वालिटेटिव एडजेक्टिव हो गया, ठीक है। पहले में मैंने लिखा, पहले में मैंने लिखा she selected a rich man, उसने एक अमीर आदमी को चुना। यहाँ पे इस मैन की विशेषता बताई, इस रिच ने, एक सिंगल वर्ड ने इस मैन की विशेषता बता दी, तो ये एडजेक्टिव हो गया। अब अगर यहाँ पे तुम देख पा रहे हो इस मैन की यहाँ विशेषता कौन बता रहा है, आईज की ब्लू। इस मैन की विशेषता कौन बता रहा है, आईज की ब्लू की क्या, ये पूरी बात। ये तीनों शब्द मिलकर, ये तीनों शब्द मिलकर इस मैन की विशेषता बता रहे हैं कि उसने आदमी को सिलेक्ट किया, कौन से आदमी को सिलेक्ट किया, नीली आंखों वाले आदमी को सिलेक्ट किया। The man with a bag मतलब मैन जिसके पास बैग है, ठीक है। The man with a big car मतलब वो आदमी जिसके पास बड़ी गाड़ी है। मैन विद ब्लू आइज का मतलब है वो आदमी जिसकी आंखें नीली हैं। तो यहाँ पे जरा समझिए कि ये तीनों शब्दों ने मिलकर अपने आप में अगर कोई आपसे पूछे ये विद क्या है, सर प्रीपोजिशन है। ये ब्लू क्या है, सर क्वालिटेटिव एडजेक्टिव है। ये आईज क्या है, सर नाउन है जो कि प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट की तरह से काम कर रहा है। लेकिन अगर कोई पूछे तीनों शब्द मिलकर क्या कर रहे हैं, ये तीनों शब्द मिलकर क्या कर रहे हैं, तो तुम कहोगे सर इस मैन की विशेषता बताने वाले एडजेक्टिव की तरह से काम कर रहे हैं। अब इसको फ्रेज कहूँ कि क्लॉज कहूँ, फ्रेज कहूँ कि क्लॉज कहूँ, इसमें सब्जेक्ट प्लस वर्ब तो बना नहीं, तो इसे बोलेंगे बच्चे एडजेक्टिवल फ्रेज। इसे कहेंगे एडजेक्टिवल फ्रेज। एडजेक्टिव की तरह से काम करने वाला फ्रेज, एक ऐसा फ्रेज, ऐसा शब्दों का समूह जो एडजेक्टिव की तरह से काम करे, यानी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताए। एक ऐसा शब्दों का समूह जो नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताए। मैं फिर बता रहा हूं, अगर कोई पूछे विद क्या है, अकेला अकेला कोई पूछे तो हाँ सर विद प्रीपोजिशन है, ब्लू एडजेक्टिव आइज नाउन है। लेकिन अगर कोई पूछे तीनों मिलकर क्या कर रहे हैं, तीनों मिलकर क्या कर रहे हैं, तब कहना एडजेक्टिवल फ्रेज। अगर एक शब्दों का समूह, उसमें प्रीपोजिशन हो सकती है, उसके ऑब्जेक्ट हो सकते हैं, कोई एडजेक्टिव भी आ सकता है, ऐसा शब्दों का समूह अगर एडजेक्टिव की तरह से काम करने लग जाए, कोई सिंगल वर्ड नहीं, काफ़ी सारे शब्द मिलकर अगर एडजेक्टिव वाले काम करने लग जाएं, यानी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने लग जाएं, तो फिर उसे कहेंगे एडजेक्टिवल फ्रेज। नीचे आइए, शी सब्जेक्ट है, सिलेक्टेड वर्ब है, मैन ऑब्जेक्ट है। उसने चुना था आदमी को, कौन से आदमी को? जिसने रेस जीती थी। मान लो, मान लो कि उसने कहा भैया ऐसे तो मुझे पता नहीं चल रहा मैं किसको चुनूं, दिखने में सारी ठीक है, है ना, तो एक काम करो, चलो 500 मीटर की रेस मार के दिखाओ, जो जीतेगा उसको चुन लूँगी। तो उसने किसको चुना? उसने चुना जिसने रेस जीती थी। उसने किसको चुना? जिसने रेस जीती थी। तो अब तुम्हें पता है, अब तुम्हें पता है कि वॉन वर्ब है, रेस उसका ऑब्जेक्ट है, और ये मैन की विशेषता बताने के लिए लिखा आपने पूरा। ये हु आपका रिलेटिव प्रोनाउन है, relative pronoun pronoun plus conjunction की तरह से काम करते हैं, अभी पढ़ा अपन ने। ये वॉन वर्ब का सब्जेक्ट बन रहा है, मैन की जगह पे आ रहा है इसलिए प्रोनाउन है, दो क्लोज को जोड़ रहा है इसलिए कंजंक्शन है। अब अगर मैं तुमसे पूछूं, अब अगर मैं तुमसे पूछूं कि ये इतना, ये क्या है, ये पूरा क्या है, अब अगर मैं तुमसे पूछूं ये पूरा क्या है, she selected the man, she selected the man, उसने सिलेक्ट किया आदमी को, उसने सिलेक्ट किया आदमी को, कौन से आदमी को, कौन से आदमी को, बोलो, जिसने रेस जीती थी। कौन से आदमी को? जिसने रेस जीती थी। हाँ के ना? अरे बोलिए। तो यहां पे जरा समझने की कोशिश करो, ये पूरा का पूरा इस मैन की विशेषता बताने लग गया। ये पूरा का पूरा स्ट्रक्चर क्यों लिखा है इस मैन की विशेषता बताने के लिए? जो एक नाउन की विशेषता बताए उसको क्या कहते हैं? एडजेक्टिव। अगर एक सिंगल वर्ड एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो एडजेक्टिव, अगर एक शब्दों का समूह एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो एडजेक्टिव, अगर उस शब्दों के समूह में सब्जेक्ट प्लस वर्ब, सॉरी, अगर एक शब्दों का समूह एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो एडजेक्टिवल फ्रेज, अगर उस शब्दों के समूह में सब्जेक्ट प्लस वर्ब का स्ट्रक्चर क्रिएट हो जाए तो उसको बोलेंगे एडजेक्टिवल क्लॉज। डरना है तो सारी उम्र डरते रहो, नहीं तो खाली दस सेकंड का काम था। हाँ जी, तीनों सेंटेंसेस को एक बार दोबारा देख लो, जो मैंने बोला अपने माइंड में रिवाइज करने की कोशिश करो, फिर मैं रिवाइज कराता हूँ और फिर एडवर्बियल फ्रेज क्लोज पढ़ाता हूँ, और वो भी इतने आसान लगेंगे।
हाँ जी, फिर से देखिए मैंने क्या कहा। बच्चे घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। Adjective, adjectival phrase, adjectival clause. अगर एक सिंगल वर्ड एडजेक्टिव की तरह से काम करे, एक सिंगल वर्ड किसी नाउन या प्रोनाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बताए, एडजेक्टिव है। अगर एक शब्दों का समूह, अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स, अगर एडजेक्टिव की तरह से काम करे, यानी किसी नाउन या प्रोनाउन की विशेषता बताने लग जाए, तो या तो वो एडजेक्टिवल फ्रेज है या क्लॉज है। कैसे पता चलेगा फ्रेज है क्लॉज है? सब्जेक्ट प्लस वर्ब बन गया तो क्लॉज, ना तो फ्रेज। इतनी सी बात है। अब जब हमने इन तीनों सेंटेंसेस को देखा, उसने अमीर आदमी को चुना, उसने आदमी को चुना जिसकी आँखें नीली थी, उसने आदमी को चुना जिसने रेस जीती थी। सब में इस आदमी की विशेषता बताई जा रही है। यहाँ पे मैंने एक सिंगल वर्ड से बताई तो ये एडजेक्टिव कहलाया। यहाँ पे मैंने ये तीन वर्ड लगा के बनाई तो इसमें कोई सब्जेक्ट प्लस वर्ब नहीं थी तो फ्रेज कहलाया। यहाँ पे मैंने ये पूरा क्लॉज लिख के बताई तो ये एडजेक्टिवल क्लॉज कहलाया। इतनी सी बात है, हाँ कि ना? अगर एक नाउन या प्रोनाउन की विशेषता एक सिंगल वर्ड बताए तो एडजेक्टिव, अगर शब्दों का समूह बताए तो फ्रेज, अगर उस शब्दों के समूह में सब्जेक्ट प्लस वर्ब आ जाए तो क्लॉज। बोलो क्लियर हो गया? आ जाओ एडवर्ब को देख लो। Adverb, adverbial phrase, adverbial clause, बिल्कुल वही टुच्ची सी बात। अगर एक वर्ड एडवर्ब की तरह से काम करे, यानी किसी वर्ब, एडजेक्टिव, एडवर्ब की विशेषता बताए सिंगल वर्ड, तो वो एडवर्ब हो गया। अगर शब्दों का समूह एडवर्ब वाला काम करने लग जाए तो फ्रेज या क्लॉज। कब फ्रेज कब क्लॉज? सब्जेक्ट प्लस वर्ब आ गया तो क्लॉज, वरना फ्रेज। अपने आप कर पाओगे तुम, मैं तो कराऊँगा ही, अपने आप कर दोगे, मुझे तुम पे पूरा भरोसा है। इन तीनों सेंटेंसेस को रगड़ दो, इन तीनों सेंटेंसेस को रगड़ दो, अपने आप कर पाओगे तुम, पूरा भरोसा है मुझे तुम पे। क्लॉज में सब्जेक्ट होना जरूरी है, बिल्कुल जरूरी है भाई। इतना आसान तरीके से समझा दिया, थैंक यू, वेलकम भाई, वेलकम। बहुत सालों की मेहनत है बच्चे ये। डायनामिक तुम्हारे डाउट बहुत आगे के हैं, अभी उतना मैंने पढ़ाया नहीं है जितने तुम डाउट पूछ रहे हो। वीडियो दोबारा देख लीजिएगा, सौरभ कुमार आ जाएगा समझ में।
हाँ भैया कर लिया, बोलो रगड़ दें, तीस सेकंड और ले लो, करो जल्दी से। आ जाइए। तीनों सेंटेंसेस के अंदर आई सब्जेक्ट है, सॉ वर्ब है और हर ऑब्जेक्ट है, तीनों में यही चल रहा है। I saw her, I saw her, I saw her, तीनों में ये चल रहा है। अच्छा, एक में लिखा आपने आई सॉ हर येस्टरडे, मैंने उसे कल देखा, एडवर्ब ऑफ टाइम हो गया, हाँ के ना। जो बैच की पहली क्लास के पहले सेंटेंस से आ रहा है, पता है adverb of time, adverb of place, adverb of manner, frequency, degree क्या होते हैं, कब होते हैं, कहाँ लगाए जाते हैं, सब कुछ पता है आपको। अब देखो यहाँ पे क्या हुआ, ऑन प्रीपोजिशन है और संडे इस प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। मैंने उसे देखा था संडे को, तो इसको एडवर्ब ऑफ टाइम क्यों कहते हैं येस्टरडे को, क्योंकि ये एक्शन का टाइम बता रहा है कि मैंने उसे कब देखा, मैंने उसे कल देखा था, है ना। जो एक्शन के होने का टाइम बताए वो एडवर्ब ऑफ टाइम हो जाता है। तो ये ऑन संडे, ये दोनों वर्ड मिलकर क्या कर रहे हैं मुझे बताना, ये ऑन संडे ये दोनों वर्ड मिलकर क्या कर रहे हैं बोलो। ये भी तो एक्शन का टाइम ही बता रहे हैं। मैंने उसे देखा, कब देखा, सोमवार को देखा, सॉरी संडे को देखा, एतवार को देखा, रविवार को देखा। तो ये क्या बना, ये बना adverbial, adverbial phrase of time. ये क्या बन गया, एडवर्बियल फ्रेज ऑफ टाइम। भाई आई बात समझ में? हाँ जी। अब इसको देख लो, आई सॉ हर, मैंने उसे देखा था। अब ये व्हेन यहाँ पर काम करेगी कंजंक्शन की तरह से, ठीक है। ये कोई प्रोनाउन वगैरह नहीं होता, कहीं इसको रिलेटिव प्रोनाउन में लिख दो, ये कंजंक्शन की तरह से काम कर रहा है। शी क्या बन गया, सब्जेक्ट बन गया। वॉज क्या बन गया, हेल्पिंग वर्ब बन गया। प्लेइंग क्या बन गया, मेन वर्ब बन गया। टेनिस क्या बन गया, ऑब्जेक्ट बन गया, हाँ क्या ना। तो मैंने उसे देखा, कब देखा, मैंने उसे देखा कब देखा, जब वो टेनिस खेल रही थी। मैंने उसे देखा कब देखा, जब वो टेनिस खेल रही थी। तो ये पूरी कथा क्या कर रही है, ये जो आपने इतनी कथा लिखी ये क्या कर रही है, ये सौ का टाइम ही तो बता रही है कि कब देखा। मैंने उसे कब देखा, येस्टरडे, कल देखा। मैंने उसे संडे को देखा, मैंने उसे तब देखा जब वो टेनिस खेल रही थी। तीनों टाइम ही तो बता रहे हैं। तो ये क्या बन गया, इस बार इसको कहूँगा एडवर्बियल क्लॉज ऑफ टाइम। इसको क्लॉज क्यों कहूँगा, क्योंकि इसमें सब्जेक्ट प्लस वर्ब आ रही है, इसके अंदर सब्जेक्ट प्लस वर्ब आ रहा है, इसलिए इसको क्लॉज कहूँगा।
समझ में आया? इतनी टुच्ची सी बात है भाई। जो जो एडवर्ब की तरह से काम करे, यानी किसी वर्ब की, किसी एडजेक्टिव की दूसरे एडवर्ब की विशेषता बताए। अगर ऐसा सिंगल वर्ड कर रहा है तो वो एडवर्ब, अगर ऐसा शब्दों का समूह कर रहा है तो फ्रेज, अगर शब्दों के समूह में सब्जेक्ट प्लस वर्ब भी आ गया तो क्लॉज। इतनी सी बात है। मैंने देखा था उसे, मैंने देखा था उसे, तीनों में कॉमन है। कल देखा था, सिंगल वर्ड है, एडवर्ब। मैंने उसे संडे को देखा था, प्रीपोजिशन है प्लस में नाउन है, दोनों मिलकर क्या कर रहे हैं, एडवर्बियल फ्रेज ऑफ टाइम। मैंने उसे कब देखा था, जब वो टेनिस खेल रही थी, कंजंक्शन लगाई, पूरा क्लॉज लिख रखा है, तो एडवर्बियल क्लॉज ऑफ टाइम। इतनी सी बात है। मैं एक बार फिर बताना चाहूँगा, अगर कोई अकेला पूछेगा, अकेला ऑन क्या है सर, प्रीपोजिशन है। संडे क्या है सर, नाउन है, प्रीपोजिशन के ऑब्जेक्ट की तरह से काम कर रहा है। जब कोई कहना दोनों मिलकर क्या कर रहे हैं, तब कहना एडवर्बियल फ्रेज। तब कहना, ऐसा नहीं है कि अब ये संडे नाउन होना बंद हो गया, अपने आप में नाउन ही है। अगर कोई पूछे दोनों मिलकर क्या कर रहे हैं, तब ये व्हेन क्या है सर, कंजंक्शन है। शी क्या है सर, सब्जेक्ट है, प्रोनाउन है। वॉज क्या है, हेल्पिंग वर्ब है। प्लेइंग क्या है, मेन वर्ब है। टेनिस क्या है, ऑब्जेक्ट है। अगर कोई पूछे ना सब मिलकर क्या कर रहे हैं, तब कहना एडवर्बियल क्लॉज। समझ में आया? बोलिए। आ जाओ एक और चीज़ आपका और बढ़िया चीज़ क्लियर कर देता हूँ। आज का लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आज का लेक्चर जिसने बिल्कुल शुरुआत से देख लिया ना, तुम कहोगे अरे कहाँ थे गुरुजी अब तक, हैं, कहर ढा दिया आज तो। खैर ये मजाक की बात है, मैं अपने लिए कोई गुरु वुरु वर्ड ऐसा कुछ लगाना नहीं चाहता। गुरु बहुत बड़ा वर्ड होता है बच्चे, ठीक है। नॉर्मल एक टीचर, ट्यूटर, एजुकेटर ऐसा कुछ कह सकते हो। ये मजाक की बात थी तो मैंने कह दिया, नहीं तो गुरु बहुत बड़ा शब्द होता है बच्चे। गुरु बनने के लिए सारी ज़िंदगी निकल जाती है, फिर भी नहीं बन पाते बहुत लोग। गुरु वुरु जैसा वर्ड ना मुझे विजार्ड बनना, ना मुझे गॉड ऑफ इंग्लिश बनना है, खाली बड़ा भाई कह सकते हो, टीचर कह सकते हो, ट्यूटर कह सकते हो, एजुकेटर कह सकते हो। चलिए आइए ज़रा, अगर मैं आपसे पूछूं रीडिंग क्या होता है, रीडिंग सर रीडिंग वर्ब होता है ना, रीडिंग, स्विमिंग, ईटिंग क्या होता है, वर्ब होता है, हाँ क्या ना? ऐसा ज़रूरी नहीं है बच्चे। ये जो वी वन प्लस में आई एन जी का स्ट्रक्चर है, ये जो वी वन प्लस में आई एन जी का स्ट्रक्चर है, ये इंग्लिश में तीन काम कर सकता है। वी वन प्लस में आई एन जी का जो स्ट्रक्चर है, ये इंग्लिश के अंदर तीन काम कर सकता है। ये वर्ब भी बन सकता है, ये नाउन भी बन सकता है, और ये एडजेक्टिव भी बन सकता है। टेंशन मत लीजिए, तुम खुद करके दिखा दोगे, मुझे तुम पे पूरा भरोसा है। जिसने बेसिक पहली क्लास के पहले सेंटेंस से इस बैच को लगाया ना, मुझे पक्का पता है कि तुम अपने आप कर दोगे। देखना जरा।
सर मुझे कैसे पता चलेगा कब ये नाउन है, कब ये एडजेक्टिव है, कब ये वर्ब है? अरे बिल्कुल आसान है, जब ये वर्ब होगा ना तो इससे पहले एक हेल्पिंग वर्ब नजर आएगी आपको, बी की form, is, am, are, was, were, ये जो है ना, ये ऐसी बी की फॉर्म आपको नजर आएंगी इससे पहले, is, am, are, was, were, be, been, ये हेल्पिंग वर्ब आपको नजर आएंगे इससे पहले। Aman is singing, Aman is dancing, Aman is playing, Aman is sleeping, आपको इससे पहले हेल्पिंग वर्ब नजर आएगी। और जब ये नाउन होगा तो ये सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनने का काम कर रहा होगा, ये खुद ही वर्ब का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट बन रहा होगा, तब इसको नाउन कह देना। अगर ये किसी नाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बता रहा हो, अगर ये किसी नाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बता रहा हो, जैसे क्राइंग बॉय, रोता हुआ बच्चा, फ्लाइंग बर्ड्स, उड़ते हुए पक्षी, हाँ के ना, अगर ये किसी नाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बता रहा हो तो एडजेक्टिव कह देना, अगर सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन रहा हो तो नाउन कह देना, अगर एक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा हो इससे पहले हेल्पिंग वर्ब लगी हो तो वर्ब कह देना। ठीक, करके दिखाओ जरा, करना जरा इन तीनों को, ब्रेक करो, तोड़ो इनको, पहचानने की कोशिश करो कि फाइटिंग किसमें क्या काम कर रहा है, पहचानने की कोशिश करिए कि फाइटिंग किसमें क्या काम कर रहा है। संतोष vocab प्रो ही पूरी कर लो, इतना ही बहुत है। करो करो ट्राई अपने आप करो, मैंने तो कराना है ही, खुद कोशिश करो तभी मजा आएगा। आइए, ही क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया, इज क्या हो गया, हेल्पिंग वर्ब हो गया, फाइटिंग क्या हो गया, मेन वर्ब हो गया। वो लड़ाई कर रहा है, वो लड़ाई कर रहा है, ऑब्जेक्ट जरूरी नहीं है, इंट्रांजिटिवली काम कर सकती है, फाइट वर्ब कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे फाइटिंग ने क्या काम किया, वर्ब बनने का काम किया। ठीक है, अब इस सेंटेंस पे आते हैं। ही क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया। पैसिफाई का मतलब होता है शांत करना, पैसिफाई वर्ब का मतलब होता है शांत करना। उसने पैसिफाई कर दिया, किसे पैसिफाई कर दिया, उसने पैसिफाई कर दिया, किसे पैसिफाई कर दिया, बैलों को पैसिफाई कर दिया। उसने पैसिफाई कर दिया, किसे पैसिफाई कर दिया, बैलों को पैसिफाई कर दिया। हाँ के ना, कैसे बैल है, कैसे बैल है, लड़ते हुए बैलों को। उसने देखो ये फाइटिंग किसी भी कीमत पर, ये फाइटिंग किसी भी कीमत पर वर्ब नहीं हो सकता क्योंकि वर्ब तो पहले आ चुकी। ये फाइटिंग वर्ब नहीं हो सकता क्योंकि इससे पहले तो आर्टिकल आ रहा है। ये फाइटिंग वर्ब नहीं हो सकता क्योंकि ये नाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बता रहा है। तो फाइटिंग ने किसकी तरह से काम किया भैया? एडजेक्टिव की तरह से काम किया। बोलो क्लियर हुआ? हाँ जी। अब अगर मैं इस सेंटेंस की बात करूं तो स्टार्ट स्टार्टेड स्टार्टेड वर्ब हो गया। ही क्या हो गया? सब्जेक्ट हो गया। ही स्टार्टेड व्हाट, क्या शुरू कर दिया उसने? उसने लड़ना शुरू कर दिया। ही स्टार्टेड व्हाट, उसने क्या शुरू कर दिया जी? उसने लड़ना शुरू कर दिया। ये वर्ब तो हो नहीं सकता क्योंकि वर्ब आ चुकी है। ये एडजेक्टिव हो नहीं सकता क्योंकि आगे कोई नाउन नहीं है, हाँ कि ना? तो फिर ये बचा क्या? ये तो वर्ब से व्हाट या होम का reply. He started what, he started what, क्या शुरू कर दिया उसने? उसने लड़ना शुरू कर दिया। ये तो ऑब्जेक्ट की तरह से काम कर रहा है और सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बनने का काम अंग्रेजी में नाउन करते हैं। बोलो भैया समझ में आया? हाँ जी। पैसिफाई माने शांत करना। प्रमोद कुमार कान से मैल निकाल के ऐसे बोल के देखो, ऐसे दो तीन बार ऐसे कर लिया ऐसे, ठीक, फिर सुन क्लास को। चलो अगर ध्यान से फिर से देखें तो मैंने आपको क्या पढ़ाया कि V one plus I N G English grammar में तीन काम करता है। V one plus I N G English grammar में तीन काम करता है। क्या? वर्ब बनना, नाउन बनना, एडजेक्टिव बनना। V one plus I N G English grammar में तीन काम करता है, वर्ब बनना, नाउन बनना, एडजेक्टिव बनना। कैसे पहचानेंगे? आओ देख लो। अगर इससे पहले is am are was were कुछ लिखा हो, he is fighting, he is sleeping, he is drinking, he is studying, he is playing, तो ये वर्ब है, ठीक है। अब यहाँ पे अगर इस सेंटेंस की बात करूं तो इसमें तो वर्ब पहले ही आ गई, पैसिफाई माने शांत करना। उसने लड़ते हुए बैलों को शांत कर दिया, उसने लड़ते हुए बैलों को शांत कर दिया। और इसको टाइप वाइप में मत बांटना बच्चे, इनकी कोई टाइप के अंदर में नहीं आएंगे, कहीं इनको क्वालिटेटिव क्वांटिटेटिव टाइप में बांटने की कोशिश करो। ये वर्ब से बने हुए एडजेक्टिव हैं, ये टाइप में नहीं बनेंगे। उसने लड़ते हुए बैलों को शांत कर दिया, उसने लड़ते हुए बैलों को शांत कर दिया। अब वर्ब आ चुकी है तो ये वर्ब नहीं हो सकता, है ना, ये नाउन भी नहीं हो सकता, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट दोनों चीज़ें आ चुकी हैं, तो नाउन कैसे बना पाओगे? ये तो इन बैलों की विशेषता बता रहा है, ये तो इस नाउन की विशेषता बता रहा है, जो नाउन की विशेषता बताए वो क्या हो जाते हैं? एडजेक्टिव हो जाते हैं। He started fighting, he started fighting, उसने लड़ना शुरू कर दिया। स्टार्ट स्टार्टेड स्टार्टेड वर्ब हो गया, ही सब्जेक्ट हो गया, ही स्टार्टेड व्हाट, क्या शुरू कर दिया उसने? He started studying, he started playing, he started fighting, क्या शुरू कर दिया है? तो वर्ब से व्हाट का रिप्लाई निकला है, क्या का रिप्लाई निकला है? ऑब्जेक्ट बन गया, ऑब्जेक्ट बन गया तो नाउन बन गया। बोलो भैया समझ में आया? अभी पता क्या पढ़ा तुमने? V one plus I N G अगर नाउन की तरह से काम करे तो उसका हाई फाई नाम होता है gerund. V one plus I N G अगर एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो उसका हाई फाई नाम हम लिखते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल।
डरने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। कई बार क्या होता है, कई बार क्या होता है, स्कूल में बच्चे का टशन बनाने के लिए स्कूल में उसका नाम लिखवा दिया जाता है ठाकुर मनवेंद्र प्रताप सिंह राठौड़ गाजियाबाद वाले, हैं? और घर आते ही उसकी दादी उसको कह रही होती है, अरे कालू, निक्कर में हग दियो, हैं? ये भी तो हो सकता है ना कि स्कूल में नाम है ठाकुर प्रताप, ठाकुर ठाकुर मनवेंद्र प्रताप सिंह राठौड़ गाजियाबाद वाले, हैं? और और घर पे तुम निकरों निकरों में सुसु पोटी करते फिर रहे हो। तो बिल्कुल वैसी बात है, कतई घबराने की ज़रूरत नहीं है, नाम बड़े बड़े हैं, बात बिल्कुल टुच्ची है। ये खाली इनके मार्केट में इज्जत बनाने के लिए बड़े बड़े नाम दे रखे हैं। V one plus I N G अगर नाउन की तरह से काम कर दे तो उसका हाई फाई नाम जिरंड है। V one plus I N G अगर एडजेक्टिव की तरह से काम कर दे तो उसका हाई फाई नाम प्रेजेंट पार्टिसिपल है। तो यहाँ पे इसका हाई फाई नाम अगर कोई तुमसे पूछेगा तो ये प्रेजेंट पार्टिसिपल कहलाएगा। अगर इसका तुमसे कोई हाई फाई नाम पूछेगा तो जिरंड कहलाएगा। ठीक है जी, चलो इसको करके दिखाओ आप जरा, इसको करके दिखाओ जरा आप। मैंने कहा था ना बेसिक खत्म नहीं हुआ। अब ये जो पढ़ा रहा हूँ इसका प्रोनाउन से कोई रिलेशन है? Adjectival, clause, phrase, gerund, participle, इनका प्रोनाउन से रिलेशन नहीं है, लेकिन मुझे ये चीज़ें चाहिए ताकि कोई सेंटेंस में अगर मैं लिखना चाहूँ तो इनको लिख पाऊँ, सेंटेंस थोड़ा लंबा कर पाऊँ, सेंटेंस थोड़ा अच्छा कर पाऊँ। तो बेसिक ऐसे बीच बीच में बीच बीच में आता रहेगा बच्चे, ठीक है। इन दोनों को करके दिखाओ, थोड़ा मतलब बढ़िया है, थोड़ा सोच समझ के करना, थोड़ा दिमाग लगा के, ठीक है। खास करके ये नीचे वाला थोड़ा सा दिमाग से सोचना, क्या लिखूं कैसे करूं इसको।
चलो कॉज कॉज्ड कॉज्ड क्या बन गया? वर्ब बन गया, ठीक है। धूम्रपान से कैंसर होता है, धूम्रपान करने से कैंसर होता है। अब अगर तुम स्मोकिंग को देख पा रहे हो, मुझे बताओ ये वर्ब हो सकती है? अगर ये वर्ब होती तो इससे पहले is am are was were कुछ नजर आता। क्या ये एडजेक्टिव होता? अगर ये एडजेक्टिव होता तो आगे नाउन आता, स्मोकिंग बॉय स्मोकिंग मैन, आगे कोई ना कोई नाउन लिखा होता, हाँ क्या ना? तो ना तो इसके बाद कोई नाउन आ रहा है कि इसको एडजेक्टिव कह दूँ, ना इससे पहले कोई is am are was were आ रहा है कि इसको मेन वर्ब कह दूँ। तो इसका मतलब ये नाउन की तरह से काम कर रहा है, सब्जेक्ट की तरह से काम कर रहा है, और इसका हाई फाई नाम पड़ेगा जेरंड, हाँ क्या ना? और ये कैंसर क्या बन गया? ऑब्जेक्ट बन गया, नाउन बन गया, हाँ क्या ना? क्लियर है इतनी बात? समझ में आ गया कि पहले में स्मोकिंग क्या है, नाउन है, सब्जेक्ट है, जेरंड है। V one plus I N G noun का काम करती है, नाउन सब्जेक्ट भी हो सकता है, ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। जैसे इस वाले सेंटेंस में ये ऑब्जेक्ट था, जैसे इस वाले सेंटेंस के अंदर ये ऑब्जेक्ट था, है ना? तो यहाँ पे ये क्या बना? यहाँ पे ये सब्जेक्ट बना। बोलो, क्लैरिटी आ गई? अब इस सेंटेंस की अगर मैं बात करूँ, इस सेंटेंस की अगर मैं बात करूँ, अगर आप इसको ऊपर ऊपर से देख रहे हो, अगर आप इसको ऊपर ऊपर से देख रहे हो, समझने की कोशिश कर रहे हो, तो आपको शायद ऐसा लगे, आपको शायद ऐसा लगे कि ये सब्जेक्ट है, इसको हेल्पिंग वर्ब कह देता हूँ और इसको मेन वर्ब कह देता हूँ, है ना? शायद ऐसा लग सकता है आपको, लेकिन बच्चे ऐसा नहीं है। सोच के देखो, अगर तुम इसको हेल्पिंग वर्ब कह दोगे, इसको मेन वर्ब कह दोगे, तो इसका मतलब ये कॉन्टिन्यूस टेंस हो गया, है ना? Was helping verb is am are was were helping verb plus I N G, तो कॉन्टिन्यूस टेंस हो जाता है। कॉन्टिन्यूस टेंस तब लगाते हैं जब वो एक्शन कॉन्टिन्यूटी में होता है। ही वॉज सिंगिंग, वो गा रहा था। ही वॉज प्लेइंग, वो खेल रहा था। ही वॉज स्लीपिंग, वो सो रहा था। मुझे बताओ क्या यहाँ पे कोई एक्शन हो रहा है? बोलो, क्या यहाँ कोई एक्शन हो रहा है क्या? बोलिए, क्या यहाँ कोई एक्शन हो रहा है? नहीं। यहाँ तो मूवी के बारे में कुछ बताया जा रहा है। कुछ याद आ रहा है बेसिक? जब कोई एक्शन ना हो, किसी के बारे में कुछ बताया जा रहा हो, जब कोई एक्शन ना हो, किसी के बारे में कुछ बताया जा रहा हो, तो क्या होता है? लिंकिंग वर्ब आती है। किसी के बारे में कुछ बताने के लिए वो अमीर है, गरीब है, मूवी इंटरेस्टिंग है, बोरिंग है, लंबी है, लेंदी है, फ्लॉप है, हाँ क्या ना? तो ये बनेगा बच्चे लिंकिंग वर्ब मेन वर्ब। और ये इंटरेस्टिंग जो है ये एडजेक्टिव की तरह से काम करेगा, प्रेजेंट पार्टिसिपल की तरह से काम करेगा, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बन जाएगा। अब एक आध बच्चे का सवाल ये भी हो सकता है, एक आध बच्चे का सवाल ये भी हो सकता है, सर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो नाउन भी होते हैं। डाउट सुनना बड़े ध्यान से, पहले एक बार इसको रिवाइज कराता हूँ, देखो सुनो एक बार। Smoking causes cancer, cause verb क्या कॉज करता है? कैंसर। कौन कॉज करता है? ये डूअर है, ये सब्जेक्ट है, ये नाउन है, ये जेरंड है। तो स्मोकिंग क्या बन गया? नाउन बन गया, सब्जेक्ट बन गया, जेरंड बन गया। वर्ब नहीं हो सकता, is M R नहीं है, नाउन एडजेक्टिव नहीं हो सकता क्योंकि बाद में कोई नाउन नहीं है, इसका मतलब है नाउन है, सब्जेक्ट है, जेरंड है। अगर मैं इसकी बात करूँ, अगर मैं इसकी बात करूँ, मूवी इंटरेस्टिंग थी, मूवी इंटरेस्टिंग थी, यहाँ कोई एक्शन तो हो नहीं रहा, यहाँ पे कोई एक्शन तो हो नहीं रहा कि मैं इसको हेल्पिंग वर्ब और इसको मेन वर्ब कह दूँ, यहाँ तो मूवी के बारे में कुछ बताया जा रहा है, यानी यहाँ पे इसको लिंकिंग वर्ब मानोगे और इसको सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट मानोगे। अब एक बच्चे का डाउट ये हो सकता है कि सर सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट तो नाउन भी बनते हैं ना, एडजेक्टिव भी सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बनता है, नाउन भी बनता है, तो क्या सर इसको जेरंड नहीं कह सकते?
डाउट सुनना, क्या सर इसको जिरेंड नहीं कह सकते क्या? नहीं बच्चे, थोड़ा सोच के देख। अगर मैं सेंटेंस ये लिखता हूँ he is smart, he is smart, तो ही सब्जेक्ट है, इज लिंकिंग वर्ब है, और ये स्मार्ट क्या है, एडजेक्टिव है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट है। यहाँ एक भी बच्चा ये नहीं पूछेगा सर स्मार्ट नाउन नहीं हो सकता क्या, क्योंकि आपको पता है स्मार्ट, स्मार्टर, स्मार्टेस्ट है ना, ये एडजेक्टिव की तरह से काम करता है। अगर आपको ना पता होता कि स्मार्ट एडजेक्टिव है तो क्या तरीका बताया, छोटा सा सेंटेंस बनाओ, smart boy, smart girl, smart employ, smart teacher, हाँ क्या ना, ये तो नाउन की विशेषता बता रहा है तो एडजेक्टिव हो गया। सेम वैसे ही इसके साथ क्यों नहीं करते? ये चेक करने के लिए कि इंटरेस्टिंग एडजेक्टिव है कि नाउन है, छोटा सा काम करो ना यार, interesting movie, interesting novel, interesting story, ये तो नाउन की विशेषता बता रहा है, तो बच्चे फिर ये एडजेक्टिव माना जाएगा ना कि नाउन। बोलिए भैया, क्लियर हो गया? हालांकि स्लाइड तो मैंने नहीं लगाई थी आज उसकी, लेकिन चलो एक चीज़ और पढ़ाता हूँ तुम्हें, लगे हाथ निपटा ही देते हैं। इधर देखो, देखना जरा, वर्ब की तीसरी फॉर्म, जैसे आपको V one plus I N G वाला बताया ना, ऐसी वर्ब की तीसरी फॉर्म। मैं आपसे पूछूं ईटन क्या होता है, ड्रिवन क्या होता है, स्टोलन क्या होता है, तुम कहोगे वर्ब होता है, लेकिन जरूरी नहीं है। वर्ब की तीसरी फॉर्म भी अंग्रेजी में दो काम कर सकती है, या तो वर्ब बन सकती है, एडजेक्टिव बन सकती है, नाउन नहीं बनती। वर्ब की तीसरी फॉर्म जो होती है वो वर्ब बन सकती है या एडजेक्टिव बन सकती है। सर मुझे कैसे पता चलेगा? अगर तुम बेसिक की पहली क्लास के पहले सेंटेंस से आ रहे हो ना, तो तुम देखते भड़ाक से बता दोगे कहाँ पे ये क्या है। अगर भैया इससे पहले हैज़ हैव हैड ये सब हेल्पिंग वर्ब नजर आए, अगर इससे पहले आपको हैज़ हैव हैड ये सब हेल्पिंग वर्ब नजर आए तो ये वर्ब है। अगर ये एक नाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बताए तो ये एडजेक्टिव है। ठीक है, करो कोशिश, करो कोशिश। सर इसमें एडजेक्टिव की टाइप क्यों नहीं मेंशन किया हमने? क्योंकि ये वर्ब से बने हुए एडजेक्टिव हैं, इनको उस टाइप में नहीं बांधते हैं। ये वर्ब से एक्शन से बनाए गए एडजेक्टिव हैं, ये उन टाइप में नहीं बंधते हैं। इन दोनों सेंटेंसेस को तोड़िए जरा।
मन नहीं लग रहा है, मन नहीं लग रहा है तो फ़ोन कर लो उसको। और ज़िंदगी में कोई सुख है नहीं तो कस्टमर केयर पे फ़ोन मिला के डाटा प्लान ही पूछ ले भैया, डेटा प्लान, ठीक है। हाँ जी मैम, 360 वाले रिचार्ज में क्या क्या मिलेगा, थोड़ा विस्तार से बताइए। मन नहीं लग रहा तो वहाँ जा, यहाँ क्यों टाइम पास कर रहा भाई। और नहीं तो आजकल तो लेक्चर भी बहुत सारे ऐसे बढ़िया बढ़िया चल रहे हैं। <laughs> मैं देखता हूँ आधी जनता तो पढ़ने कम, मैडमों को देखने ज़्यादा जाती है लाइव क्लास में। <laughs> भाई सही है, सही है, बढ़िया है, सब अच्छा है। हाँ जी आ जाइए यहाँ पे और यहाँ पे सोचने की कोशिश करो कहाँ पे ये जो वर्ब की थर्ड फॉर्म है, steal stole stolen, steal stole stolen, कहाँ वर्ब है कहाँ एडजेक्टिव है बताइए। ही सब्जेक्ट है, हैज हेल्पिंग वर्ब है, स्टोलन मेन वर्ब है, पहले हेल्पिंग वर्ब भी आ रही है, अगर इसको तुम एडजेक्टिव कह दोगे तो फिर सेंटेंस बनेगा कैसे, तो ये मेन वर्ब बन गया। बुक क्या बन गया, ऑब्जेक्ट हो गया, और माई क्या बन गया, पॉजेसिव एडजेक्टिव बन गया। हाँ जी क्लियर हुआ। उसने मेरी बुक चोरी करी है, he has stolen my book, उसने मेरी बुक चोरी करी है। इसमें क्या हो गया, दे सब्जेक्ट हो गया, हिड क्या हो गया, ये मेन वर्ब है, हाइड की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। उन्होंने छुपा दिया था, उन्होंने छुपा दिया, किस चीज़ को छुपा दिया, किताब को छुपा दिया, ये ऑब्जेक्ट बन गया। कौन सी किताब को छुपा दिया, चोरी की गई किताब को छुपा दिया। स्टोलन मेन वर्ब, मेन वर्ब नहीं हो सकता क्योंकि मेन वर्ब पहले ही आ चुकी है। स्टोलन वर्ब नहीं हो सकता क्योंकि आर्टिकल आ रहा है इसके साथ, तो आर्टिकल वर्ब से पहले थोड़ी आता है कभी। स्टोलन मेन वर्ब नहीं हो सकता क्योंकि स्टोलन है वर्ब की थर्ड फॉर्म, और वर्ब की थर्ड फॉर्म बिना हेल्पिंग वर्ब के नहीं आती भैया, हैज हैव हैड है इससे पहले लगाना ही लगाना पड़ता है। स्टोलन वर्ब नहीं हो सकता क्योंकि ये तो बुक की विशेषता बता रहा है, कौन सी किताब, चोरी की गई किताब। तो बच्चे यहाँ पे काम कर रहा है एडजेक्टिव की तरह से, ये यहाँ पे काम कर रहा है एडजेक्टिव की तरह से। अंडर क्या बन गया, अंडर बन गया प्रीपोजिशन। टेबल क्या बन गया, टेबल बन गया प्रीपोजिशन का ऑब्जेक्ट नाउन है।
लो जी, हो गया काम। वर्ब की तीसरी फॉर्म englishgrammar में दो काम कर लेती है, वर्ब बनना, एडजेक्टिव बनना। सर मुझे कैसे पता चलेगा? अरे बिल्कुल आसान, इससे पहले हैज have had आ रहा हो, एक्शन को रिप्रेजेंट कर रहा हो तो वर्ब कह देना। नाउन से पहले लगाओ, stolen book, elected members, written letter, given instructions, हाँ कि ना, यूज्ड कार। अगर एक नाउन से पहले लगकर उसकी विशेषता बता रहा हो तो इसको एडजेक्टिव कह दिया करो, इतना सा काम है। और जब ये एडजेक्टिव की तरह से काम करता है तो इसका एक हाई फाई नाम पड़ता है पास्ट पार्टिसिपल, कतई डरने की जरूरत नहीं है। इसका एक हाई फाई नाम पड़ता है पास्ट पार्टिसिपल, इसका हाई फाई नाम पड़ता है पास्ट पार्टिसिपल। समझ में आ गया? हाँ जी बोलिए एक बार जल्दी सी, जल्दी सी सारा एक बार देख लें क्या, जितना आज पढ़ा सारा देख दें क्या एक बार दोबारा? हाँ जी यहाँ से देख लेते हैं। हु हुम तो आ ही गया होगा, बहुत लंबा पड़ा है। Adjective, adjectival phrase, adjectival clause. Single word adjective की तरह से काम करे तो एडजेक्टिव, एक शब्दों का समूह एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो एडजेक्टिवल फ्रेज या क्लॉज, अगर उसमें सब्जेक्ट प्लस वर्ब आ जाए तो क्लॉज, ना तो फ्रेज। अगर एक सिंगल वर्ड एडवर्ब की तरह से काम करे एडवर्ब, शब्दों का समूह एडवर्ब की तरह से काम करे तो फ्रेज या क्लॉज, अगर उसमें सब्जेक्ट प्लस वर्ब आ जाए तो क्लॉज वरना phrase. V one plus I N G englishgrammar में तीन काम कर लेती है, वर्ब बनना, एडजेक्टिव बनना, नाउन बनना। यहाँ पे अगर इससे पहले is am are was were आए, हेल्पिंग वर्ब आए तो इसका मतलब मेन वर्ब है, नाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बताए तो एडजेक्टिव है, खुद ही सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन जाए तो जी नाउन है, जब एडजेक्टिव बने तो हाई फाई नाम प्रेजेंट पार्टिसिपल, जब नाउन बने तो हाई फाई नाम जिरंड। यहाँ पे ये सब कॉजेज वर्ब का सब्जेक्ट बन रहा है, नाउन बन रहा है तो जिरंड हो गया। अब यहाँ पे वॉज देख के परेशान मत होइएगा, कई बार क्या बच्चा रट लेता है is am are was were, पहले देखती फटाक से मेन वर्ब लिखता है, रटो मत, थोड़ा समझो, यहाँ पे कोई एक्शन नहीं हो रहा है। मैंने दो बातें बोली, is am are was were आए और एक्शन को रिप्रेजेंट करे, दोनों बातें होनी चाहिए। यहाँ पे एक्शन को रिप्रेजेंट नहीं कर रहा है, यहाँ तो किसी के बारे में कुछ बता रहा है, तो ये वॉज लिंकिंग वर्ब बना, वॉज लिंकिंग वर्ब बना, ये एडजेक्टिव बना, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट बना। ऐसे ही आपको मैंने पढ़ाया वर्ब की थर्ड फॉर्म अंग्रेजी में दो काम कर लेती है, वर्ब बनना और एडजेक्टिव बनना। कैसे पहचानोगे? इससे पहले हैज have had कोई हेल्पिंग वर्ब आ जाए तो मेन वर्ब कह देना, नाउन के साथ लगकर उसकी विशेषता बता रहा तो एडजेक्टिव कह देना, जब एडजेक्टिव बने तो हाई फाई नाम पास्ट पार्टिसिपल है। क्लियर है जी? हाँ जी, देखिए जरा क्या पढ़ाया आज। We one plus में I N G अगर नाउन की तरह से काम कर दे तो उसका हाई फाई नाम है जिरंड।
ये वो चीज़ें जिनसे बच्चे डर डर के भागते हैं, है ना, जो अक्सर कोर्स के लास्ट में पढ़ाई जाती हैं, जब कोर्स रांद काटने का टाइम आ चुका होता है। मैं बच्चे ये साथ साथ ही लेके चलता हूँ। पूरा जेरंड चैप्टर अभी कंप्लीट नहीं हुआ है, हल्के से छींटे मारे, थोड़े दिन बाद फिर थोड़े से छींटे मार दूंगा, थोड़े दिन बाद फिर थोड़े से छींटे मार दूंगा, ताकि जब आपको एडवांस वर्ब पढ़ाऊँ तो आपको डर ना लगे, आपको अजीब ना लगे। समझ में आया? ऐसे ही we one plus में I N G अगर एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो उसको क्या बोलेंगे? उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे प्रेजेंट participle. We one plus में I N G अगर एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो उसको क्या कहेंगे? उसको बोलेंगे प्रेजेंट पार्टिसिपल। और ऐसे ही वर्ब की थर्ड फॉर्म अगर एडजेक्टिव की तरह से काम करे तो उसको क्या बोलेंगे? हाँ जी, उसको बोलेंगे पास्ट पार्टिसिपल। क्लियर है? ये पढ़ाया आज आपको एडजेक्टिवल फ्रेज क्लॉज पढ़ाया, एडवर्बियल फ्रेज क्लॉज पढ़ाया, बहुत इंपॉर्टेंट लेक्चर था आज का, बहुत ज़्यादा गजब इंपॉर्टेंट। ठीक है जी, उम्मीद करता हूँ कि आज जो पहली क्लास के पहले सेंटेंस से आ रहे हैं और आज की क्लास जिसने लगाई है एकदम दिल से आवाज़ निकली होगी, गजब ढा दिया भाई। ठीक है, बहुत सारे डाउट्स क्लियर हुए होंगे, मज़ा आया होगा। और अगर सही में आपके मन से आवाज़ आई है कि यार बहुत गजब का कंटेंट मिल रहा है, तो ये जो playlist का लिंक है भाई, हर जगह इसको फैला दो। ठीक है, रोज़ रोज़ बोलता हुआ मैं भी अच्छा नहीं लगता, मैं बस एक सिंपल सी बात कर रहा हूँ। अगर तुम्हारा दिल गवाही दे रहा है, अगर तुम्हारा मन गवाही दे रहा है कि यार सही में फ्री में इतना बढ़िया कंटेंट, इतना सिस्टमेटिक ढंग से कंटेंट मैंने नहीं देखा, तो बच्चे ये जो playlist का लिंक है ये हर जगह फैला दो। जिस ग्रुप में तुम एडेड हो, फेसबुक, टेलीग्राम, WhatsApp, जहाँ तुम एडेड हो, हर जगह इसको शेयर कर दो। ठीक है जी, अब मिलेंगे अपनी कल की क्लास के अंदर, तब तक के लिए all the best, good night.